जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है राहुल परमार। आज इस लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे ओशियन वाटर के मूवमेंट के बारे में कि कैसे ओशियन का जो वाटर है वो मूव करता है। कल हमने बात की थी ओशियन वाटर प्रॉपर्टी के बारे में। आज हम देखेंगे कि समुद्र का पानी एक एरिया से दूसरे एरिया पर कैसे मूव करता है। आज हम बात करेंगे ocean currents के बारे में कि जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ना सिर्फ NDA के exam के लिए बट हमारे ज्योग्राफी का भी सबसे जरूरी और महत्वपूर्ण टॉपिक है ocean currents. तो ocean currents में हम देखेंगे कि किस तरीके से एक जमीन पर नदी बहती है, उसी तरीके से नदी जब समुद्र के अंदर बहेगी उसके बारे में बात करेंगे। आज हम यहीं पर देखेंगे टाइड्स क्या होती है, जिसे हिंदी में ज्वार भाटा कहा जाता है। कैसे चांद धरती का पानी खींचेगा, किसी एरिया पर वाटर का लेवल राइज होगा और वही टाइम पर दूसरे एरिया पर पानी का लेवल कम होगा। ये आज इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम बात करते हैं कि कल के लेक्चर के अंदर हमने क्या देखा था। तो कल बेटा हमने ओशन वाटर प्रॉपर्टी के अंदर बात की थी सेलेनिटी और टेम्परेचर के बारे में। सेलेनिटी मतलब ओशन के अंदर सोल्ट का कंटेंट कितना है। वहीं हमने बात की थी टेम्परेचर के बारे में कि ओशन वाटर का टेम्परेचर कैसे रेस होता है और कैसे कम होता है। तो ओशन वाटर के अंदर सेलेनिटी के अलग-अलग सोर्स थे, कई सारे सोर्स की बात की थी हमने, जैसे समुद्र के अंदर से मिड ओशनिक रीज से लावा का बाहर आना, उसी के साथ साथ रिवर्स का अपने साथ साथ मिनरल्स को लेकर आना, फिर डस्ट स्टॉर्म की बात की थी, रेन की बात की थी। ये अलग-अलग सोर्स होते सेलेनिटी के। फिर हमने वो फैक्टर्स देखे थे जो किसी एरिया की सेलेनिटी को डिटरमाइन करते हैं, जैसे इवापोरेशन, जैसे प्रेसिपिटेशन। सेलेनिटी को कंप्लीट करने के बाद हमने सेलेनिटी के हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन इक्वेटर से लेकर के तो पोल तक, और वही वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ओशन के सरफेस से लेकर तो ओशन के डेप्थ तक की बात की थी। यहां पर हमने हेलोक्लाइन की भी बात की थी और फिर हमने डिस्कस किया था टेम्परेचर को। टेम्परेचर के अंदर हमने क्या देखा था? टेम्परेचर में हमने देखा था कि ओशन के जो टेम्परेचर का सोर्स है वो सोर्स क्या है। वो सोर्स सन है। सन से ओशन का टेम्परेचर इंक्रीज होता है, फिर वो टेम्परेचर किन किन फैक्टर से डिटरमाइन होता है, उन फैक्टर्स की हमने बात की थी। फिर साथ ही साथ वही टेम्परेचर का भी हमने हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन देखा था इक्वेटर से लेकर तो पोल तक, और फिर हमने वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन देखा था कहां से, ओशन के सरफेस से लेकर तो ओशन की डेप्थ तक। इस लेक्चर के अंदर हम ओशन वाटर के मूवमेंट की बात करेंगे। ओशन वाटर का मूवमेंट तीन तरीके से होता है, wave, ocean currents and ocean tides. तीनों को एक एक करके हम यहां पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। The movement of ocean water. Ocean water का मूवमेंट दो तरीके से होता है, एक हॉरिजॉन्टल मैनर में और दूसरा वर्टिकल मैनर में। हॉरिजॉन्टल मैनर में ओशन वाटर मूव करता है in the form of waves and in the form of ocean currents. Ocean currents जैसे जमीन पर नदियां बहती है वैसी ही नदियां समुद्र के अंदर भी बहती है। उन्हीं नदियों को ocean CURRENT कहा जाता है और हिंदी में इन्हें कहा जाता है जलधारा।
फिर वही वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे, वर्टिकली वाटर का लेवल राइज होता है, वापस कम होता है, जिसे हम टाइड्स कहते हैं या फिर हिंदी में जिसे ज्वार भाटा कहा जाता है। आप यहां फोटोग्राफ में देख रहे हो चांद जो है समुद्र के पानी के ऊपर ग्रेविटेशनल पुल एग्जर्ट करता है और उसी ग्रेविटेशनल पुल के कारण ओशन का वाटर धीरे धीरे स्वेल अप होने लगता है और स्वेल अप होने के कारण क्या होता है, वर्टिकल वाटर वर्टिकली अपवर्ड और डाउनवर्ड मूव करता है। इसी को ओशन वाटर का मूवमेंट कहते हैं। तो ओशन वाटर का मूवमेंट कितने टाइप का होता है? दो टाइप का, नोट कीजिएगा, horizontal and vertical. Horizontal movement are of two types, currents and wave. ठीक है, sea water and sea waves and ocean currents. वही जो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो भी अगेन सिंगल होता है, जिसे हम बोलते हैं tides. Periodically rise and fall of sea water is known as tides. तो बात करते हैं आगे एक एक की। पहले हम डिस्कस करते हैं वेव। वेव को हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। क्लाइमेटोलॉजी के अंदर हमने देखा था सन से जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सोलार स्पेक्ट्रम अर्थ पर आता है, उसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सोलार स्पेक्ट्रम के अंदर कई सारी अलग-अलग किरणें होती है। जैसे हमने एक्स रेस की बात की थी, gamma rays, ultraviolet rays, visible rays, इस टाइप से जो वेव थी उन्हीं वेव को हम यहां पर एक बार और डिस्कस करेंगे। बट ये वेव समुद्र की वेव है, ठीक है। तो इन वेव्स को डिस्कस करते हैं। सिमिलर स्ट्रक्चर होता, कोई सी भी वेव हो, वो ओशन की वेव हो या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की वेव हो, तो से, सेम क्या होता है, जो अपर पार्ट होता है, इस अपर पार्ट को हम बोलते हैं क्रेस्ट। जो वेव का ऊपरी भाग होता है उसे कहा जाता है क्रेस्ट, और जो लोअर पार्ट है इसे कहा जाता है ट्रफ। जो वेव का ऊपरी पार्ट है उसे क्रेस्ट और जो नीचे का पार्ट है उसे कहा जाता है ट्रफ। ओशियन के अंदर वेव कैसे जनरेट होती है? ओशन के अंदर वेव जनरेट होती है जब विंड जो होती है, विंड ओशन वाटर के ऊपर प्रेशर लगाती है, तो प्रेशर के इन रिटर्न में पानी ऊपर जाता है और वही आगे की तरफ इस टाइप से बढ़ता हुआ नजर आता है। दो क्रेस्ट के बीच की दूरी को हम कहते हैं वेवलेंथ, और वेव की हाइट कितनी होती है, जो नीचे क्रस्ट, ऊपर क्रस्ट और नीचे ट्रफ के बीच में जो दोनों डिस्टेंस होती है ऊपर और नीचे, वर्टिकल डिस्टेंस, उसे वेव हाइट कहा जाता है, और दो क्रेस्ट के बीच की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को वेवलेंथ कहा जाता है। So wave are oscillatory motion that result in rise and fall of water produced by wind. जैसा कि हमने देखा कि जो विंड होगी, विंड दबाव डालेगी तो पानी नीचे जाएगा और इन रिटर्न पानी ऊपर भी आएगा, तो इस तरीके से वेव आगे बढ़ेगी। ये सबसे सिंपल मोशन होता है ओशन का, कि ओशन में जितनी भी सारी वेव्स हो वो सारी वेव्स इसी फॉर्म में चलती, ओसिलेटरी फॉर्म में। आपने समुद्र के अंदर देखा होगा या फिर आपने किसी तालाब में देखा होगा कि ऐसे वेव आती रहती है और वेव के ऊपर एक तिनका पड़ा हो तो तिनका वहीं डोलता है, वहीं ओसिलेटरी मूवमेंट करता है, बट वेव का वाटर जो होता है वो धीरे धीरे किनारे की तरफ आगे बढ़ता है। तो ये वेव जनरेट कैसे होती है? ये वेव जनरेट होती है विंड से। जब विंड प्रेशर एग्जर्ट करती है वाटर पर नीचे की तरफ, तो वाटर भी प्रेशर एग्जर्ट करता ऊपर की तरफ। ठीक है, आपने फिजिक्स के अंदर ये पढ़ा ही होगा कि एवरी एक्शन है इट्स अपोजिट रिएक्शन, तो जैसे ही पानी नीचे जाएगा वैसे पानी ऊपर भी जाएगा और फिर इसी तरीके से वो आगे बढ़ता जाएगा। इसे ओशन की वेव कहा जाता है। आगे हम बात करते हैं करंट्स के बारे में। Ocean currents, horizontal movement of mass oceanic water in a definite direction is known as ocean current. मतलब जो बहुत सारे पानी का एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूवमेंट को हम OCEAN currents बोलते हैं। और OCEAN currents क्यों चलते हैं? OCEAN currents इसलिए चलते हैं क्योंकि अर्थ का शेप कुछ इस टाइप का है, तो जो इक्वेटोरियल रीजन है, इस इक्वेटोरियल रीजन के अंदर हीट एनर्जी ज्यादा मिलती है, तो हीट एनर्जी ज्यादा मिलने के कारण यहां का पानी ज्यादा गर्म होता है और जो वाटर ज्यादा गर्म हो जाता है वही वाटर मूव करके जाता है पोल तरफ। क्यों? ताकि अर्थ का टेम्परेचर बैलेंस रहे। इस टेम्परेचर को बैलेंस करने के लिए, ओशन की सेलिनिटी को बैलेंस करने के लिए OCEAN currents चलते हैं। ठीक है, आगे it looks like river flowing in ocean. बिल्कुल सही, जैसे रिवर जमीन पर चलती है कि ये लैंडमास है और यहां से एक रिवर बह रही है, एग्जैक्टली सेम ओशन के अंदर OCEAN CURRENT भी एक डेफिनाइट डायरेक्शन के अंदर जाते हैं। बहुत सारा पानी होता है, मास ओशनिक वाटर होता है, वो पानी एक एरिया से दूसरे एरिया की तरफ आगे बढ़ता है, उसी को हम OCEAN currents कहते हैं। Based on temperature ocean currents are divided in two part. Temperature के बेसिस पर OCEAN currents को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक warm oceanic current. Warm oceanic currents वो करंट्स होते हैं जिनका टेम्परेचर ज्यादा होता है, मतलब जो पानी गर्म होगा उस गर्म पानी से बनी हुई जलधारा को हम नाम देंगे वार्म ओशनिक करंट। वहीं कोल्ड ओशनिक करंट क्या होते हैं? कोल्ड ओशनिक करंट्स ठंडे पानी के होते हैं। जो पोलार रीजन होता है, इन पोलार रीजन के अंदर जो करंट्स चलते हैं, these currents are cold oceanic currents. और वही जो इक्वेटोरियल रीजन से करंट जो ओरिजिनेट होते हैं, जो करंट इक्वेटोरियल रीजन से ओरिजिनेट होते हैं, वो करंट्स वार्म ओशनिक करंट्स होंगे। क्यों? क्योंकि इक्वेटोरियल रीजन पर सन की डायरेक्ट लाइट गिरेगी, डायरेक्टली या फिर परपेंडिकुलर सनलाइट के गिरने के कारण क्या होता है, यहां का टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है, पानी गर्म हो जाता है, तो गर्म पानी ठंडे पानी की तरफ जाएगा। तो यहां से वार्म ओशनिक करंट जनरेट होंगे और ऊपर से होंगे कोल्ड ओशनिक करंट। तो on the basis of temperature earth surface पर दो टाइप के ओशनिक करंट्स होते हैं, warm oceanic currents and cold oceanic currents. And on the basis of velocity currents are of three types. जो पानी का मूवमेंट होता है वेलोसिटी के बेसिस पर थ्री टाइप्स का होता है। वो पानी जो बहुत धीरे धीरे मूव कर रहा है ओशन के अंदर, उसे हम कहते हैं ड्रिफ्ट।
जब ओशन के अंदर वाटर बिल्कुल स्लोली मूव करे उसे हम कहते हैं ड्रिफ्ट, और जब वाटर ड्रिफ्ट से थोड़ा सा तेज मूव करेगा उसे हम बोलेंगे करंट्स। तो सबसे स्लो मूवमेंट ड्रिफ्ट, और ड्रिफ्ट से थोड़ा सा तेज मूवमेंट करंट, और करंट से भी जब तेज मूवमेंट होगा वाटर का उसे कहा जाएगा स्ट्रीम। ये यहां पर जो मेंशन है गल्फ स्ट्रीम। गल्फ स्ट्रीम में क्या होगा, वाटर का जो मूवमेंट होगा ओशन के अंदर बहुत ज्यादा तेज होगा, उसे कहा जाएगा स्ट्रीम। उससे थोड़ा सा स्लो करंट, और उससे भी कम स्पीड से अगर वाटर ओशन के अंदर मूव करे तो उसे हम कहेंगे ड्रिफ्ट। तो on the basis of velocity ocean currents या फिर movement of ocean water divided in three parts, drift, current and stream. और on the basis of temperature ocean water is divided in again two part, warm oceanic current and cold oceanic currents. Warm oceanic currents originate होते हैं इक्वेटोरियल रीजन से और कोल्ड ओशनिक करंट्स ओरिजिनेट होते हैं पोलर रीजन से। यहां पर एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट आप याद रखो, वार्म करंट इक्वेटर से जनरेट होंगे, वार्म करंट्स इक्वेटर से जनरेट होंगे और पोल पर जाएंगे। क्यों? क्योंकि वार्म करंट है, टेम्परेचर ज्यादा है, तो इक्वेटोरियल एरिया का हाई टेम्परेचर के पानी को लेकर वो पोल पर जाएंगे ताकि अर्थ का टेम्परेचर मेंटेन रहे। वहीं कोल्ड करंट्स जो है वो कहां से जाएंगे? इसका उल्टा पोलर रीजन से आएंगे वो इक्वेटोरियल रीजन पर। क्यों? क्योंकि पोलर रीजन पर जो टेम्परेचर बिल्कुल कम है उस ठंडे पानी को इक्वेटर के पास लेकर आएंगे और इक्वेटर का गर्म और पोल का ठंडा दोनों मिल जाएंगे और अर्थ धीरे धीरे उसका टेम्परेचर मेंटेन होने लगेगा। फिर अगले दिन सुबह होगी, सूरज निकलेगा, इक्वेटर के पानी को गर्म कर देगा और पोल वाला पानी ठंडा रहेगा, फिर करंट चलेंगे। तो ये प्रोसेस पूरे लाइफ लॉन्ग चलती रहती है। यही जिंदगी है कि कभी ना रुके, इक्वेटर से पानी लेकर पोल पर जाना और पोल से पानी लेकर इक्वेटर पर आना। ओके, अब हम बात करते हैं ओरिजिन ऑफ द करंट के बारे में। तो पहला मैंने बताया ड्यू टू टेम्परेचर। अब ड्यू टू टेम्परेचर में क्या होता है, ये एरिया देख लो आप खुद ही, पूरे रेड कलर से शो हो रहा है, मतलब इस एरिया का तापमान ज्यादा है और जब यहां का टेम्परेचर ज्यादा होगा तो यहां पर पानी ज्यादा गर्म होगा, वो गर्म पानी जाएगा पोल पर, वो पोल से ठंडा पानी आएगा कहां पर, इक्वेटर पर। ठीक है, तो ये प्रोसेस चलती ही रहेगी, हमेशा चलती रहेगी, और इन्हीं के बीच में बनेगा जायर। क्या होता है विंड्स के बारे में जब डिस्कस करेंगे तब जायर को भी समझेंगे। दूसरा होता है ड्यू टू सेलेनिटी। अब सेलेनिटी में भी मैंने बताया था कि इक्वेटोरियल रीजन के अंदर सेलेनिटी जो होती है वो ज्यादा होती है और पोलर रीजन के अंदर सेलेनिटी कम होती है। तो सेलेनिटी को भी मेंटेन करने के लिए एक एरिया में बहुत ज्यादा सेलेनिटी ना बने और दूसरे एरिया में बहुत कम सेलेनिटी ना हो, इसलिए भी OCEAN currents चलते हैं। तो ये कारण है origin of the ocean current का, कि प्रॉपर्टी जो होती है ओशन वाटर की, जो कि हमने कल के लेक्चर के अंदर देखा था, वो जिम्मेदार होती है OCEAN CURRENT के मूवमेंट के लिए। वही rotation of the earth, earth कौन से डायरेक्शन में रोटेट करती है ये बताने की बात नहीं है। अर्थ वेस्ट टू ईस्ट जाती है, हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं और ये आपके दिमाग में आराम से ये बात बैठ चुकी है कि अर्थ कभी पूरब से पश्चिम की तरफ नहीं घूमती, हमेशा पश्चिम से पूरब की तरफ जाती है। तो west to east wind earth rotate करेगी, तो अर्थ का वेस्ट टू ईस्ट रोटेट होने के कारण करंट चलेंगे ईस्ट टू वेस्ट। ठीक है, जब मैं तेजी से आगे जाऊंगा तो हवा आगे से पीछे की तरफ आएगी, वैसे ही जब अर्थ ऐसे घूमेगी तो करंट्स ऐसे चलेंगे। ठीक है, अब और प्रिवेलिंग विंड्स के बारे में देखते हैं। नेक्स्ट आता प्रिवेलिंग विंड्स। प्रिवेलिंग विंड्स को हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, आज हम फिर बात करते हैं प्रिवेलिंग विंड्स। तो यहां पर देखो, यह है अर्थ, अर्थ के ऊपर this one is 0 degree और ये 23 and half degree north, 23 and half degree south, मतलब Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. Tropic of Cancer और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न को बोला जाता है लो लेटीट्यूड। ठीक है, इस लो लेटीट्यूडनल एरिया के अंदर जो विंड चलेगी वो विंड चलेगी ईस्ट टू वेस्ट, मतलब इस डायरेक्शन में। तो विंड OCEAN currents को ईस्ट से वेस्ट की तरफ लेकर आएगी, किसके अंदर? लो लेटीट्यूड पर। फिर जब करंट्स ईस्ट टू वेस्ट आएंगे, फिर यहां पर जो, जो भी कॉन्टिनेंट है, जैसे नॉर्थ अमेरिका, तो नॉर्थ अमेरिका से टकरा गए, तो टकराने के बाद करंट का पानी नॉर्थ अमेरिका में ऊपर तो जाएगा नहीं। ऐसा तो नहीं है ना कि करंट्स बहते बहते आए और सामने कॉन्टिनेंट आ गए तो उसके ऊपर चढ़ गए, नहीं, उस कॉन्टिनेंट के फिर पैरेलल बहेंगे। वो पैरेलल जाने के बाद जैसे ही करंट मिड लेटीट्यूड पर जाएंगे, मिड लेटीट्यूड मतलब 30 डिग्री टू 45 डिग्री, जैसे ही करंट्स 30 डिग्री से 45 डिग्री पर जाएंगे, यहां पर विंड्स चलती है वेस्टर्लीज। तो वेस्टर्लीज विंड्स के इन्फ्लुएंस में करंट्स वेस्ट टू ईस्ट चलेंगे। ठीक है, देखो यहां पर, in low latitudes currents moves east to west in the influence of trade wind. ठीक है, ट्रेड विंड यानी ईस्टर्लीज, इस एरिया के अंदर करंट्स ईस्ट टू वेस्ट चलते हैं। और वही जैसे वो कोस्टल एरिया को हिट करते हैं पैरेलल चलते हैं, और जैसे करंट मिड लेटीट्यूड के अंदर पहुंचते हैं, मिड लेटीट्यूड के पास जाने के बाद करंट चलते हैं वेस्टर्ली विंड के इन्फ्लुएंस में वेस्ट टू ईस्ट। ठीक है, तो लो लेटीट्यूड में ईस्ट टू वेस्ट और हाई लेटीट्यूड में वेस्ट टू ईस्ट। ठीक है, यहां से घूमने के बाद करंट्स वापस आते हैं इक्वेटोरियल रीजन की तरफ। तो ये क्या करते हैं, ये इस टाइप से घूमने के बाद एक कंप्लीट कर लेते हैं क्या, एक जायर। ठीक है, जब करंट्स लो लेटीट्यूडनल एरिया की तरफ से चलते हैं, मिड लेटीट्यूड पर जाते हैं और घूम जाते हैं, एक ब्रांच तो पोल तरफ चली जाएगी पानी को गर्म करने के लिए पोल का, और दूसरी ब्रांच लौट कर वापस इक्वेटर पर आ जाएगी। ठीक है, तो ये जो ब्रांच इक्वेटर पर लौट कर आ रही है, ये एक सर्कल बना रही है यहां पर, जैसे साइक्लोन घूमता था ना वैसा का वैसा एक सर्कल बन रहा है। तो इस सर्कल को यहां पर कहा जाता है जियोग्राफी में जायर। ठीक है, इस सर्कुलेटरी मोशन ऑफ वाटर को कहा जाता है जायर। इसे कौन घुमा रहा है? इसे घुमा रही है wind. Next, configuration and shape of coastal line. थोड़ी देर पहले हमने बात की, जब करंट्स लो लेटीट्यूड में west to east to west जाएंगे, यहां पर जाने के बाद जैसे वो कोस्टल एरिया से टकराएंगे तो कोस्ट के ऊपर नहीं जाएंगे, यहां पर जब पानी टकराएगा तो ऊपर नहीं जाएगा, यहां से फिर वो पैरेलली मूव करेगा। तो यहां से पैरेलल मूव करने के बाद वो नॉर्दर्न एरिया में जाएगा। जैसे ही नॉर्दर्न एरिया में जाएगा, यहां पर मिड लेटीट्यूड पर वेस्टर्ली विंड्स उस पानी को इस तरफ डिफ्लेक्ट कर देगी। वेस्टर्ली विंड अगेन उसे ईस्ट कोस्ट पर ले आई। अब यहां पर जैसे टकराता है तो एक ब्रांच तो चली जाती है पोल तरफ पानी को गर्म करने के लिए पोलार एरिया के, और दूसरी ब्रांच आ जाती है वापस इक्वेटर की तरफ। तो जहां से करंट चला था वहीं करंट लौट आया। ठीक है, जहां से करंट ओरिजिनेट हुआ था वहीं पर करंट लौट आया। तो ये जो लौटना होता है ये यहां पर बना देता है जायर को। ये आपको नोट करना है आपके नोट्स के अंदर कि जायर क्या होता है, कैसे बनता है। ठीक है, जब इक्वेटर से विंड्स चलती है, वो विंड्स करंट को पुश करके कोस्टल एरिया की तरफ लेकर जाती है, फिर करंट्स पैरेलली मूव करते हैं, वापस घूमकर वहीं आ जाते हैं। ठीक है, तो इसे कहा जाता है जायर। नेक्स्ट, अब हम एक एक ओशन के करंट्स की बात करेंगे। हमने करंट्स का ओरिजिन देख लिया कि टेम्परेचर में जब चेंज आता है उस टेम्परेचर में चेंज आ जाने के कारण करंट जनरेट होते हैं। दूसरा क्या देख लिया, सेलिनिटी में चेंज आ जाने के कारण करंट जनरेट होते हैं। अर्थ के रोटेशन के कारण करंट जनरेट होते हैं। फिर हमने देख लिया अर्थ के रोटेशन के साथ साथ जो हवाएं चलती है, जो प्रिवेलिंग विंड्स होती है, उन प्रिवेलिंग विंड्स के कारण भी करंट जनरेट होते हैं। अब विंड्स हो गया, सब कुछ देखने के बाद हमें यह तो पता चल गया कि करंट जनरेट कैसे होते हैं। अब यहां पर हम एक एक ओशन के करंट्स की बात करेंगे। बेटा ये है वो टॉपिक जिसका हम आज तक इंतजार कर रहे थे ओशनोग्राफी के अंदर। करंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, नो डाउट, भर भर के क्वेश्चन यहां से पूछे गए हैं। और आप NDA की exam दो और NDA की exam के साथ साथ लाइफ में आप जो भी exam दोगे इस चैप्टर से क्वेश्चन जरूर आएंगे। और इस चैप्टर के भी इसी पोर्शन से, जिसे कहा जाता है OCEAN CURRENT के नाम। अलग अलग समंदर में अलग अलग OCEAN CURRENT के अलग अलग नाम है। सभी को एक जैसा तो नाम नहीं दे सकते, सभी को OCEAN currents नाम देंगे तो कंफ्यूजन होगा, किस OCEAN CURRENT की बात कर रहे हैं, किस समंदर के OCEAN currents की बात कर रहे हैं। तो हमने हर ओशन के करंट्स को अलग अलग नाम दे दिया जहां पर वो बहते हैं उस लोकेशन के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो यहां पर हम स्टार्ट करते हैं कौन से करंट्स को। ये है हमारा अटलांटिक ओशियन। अटलांटिक ओशन में भी स्पेसिफिकली बात करें तो नॉर्थ अटलांटिक ओशन, तो नॉर्थ अटलांटिक ओशन के अंदर करंट चलते हैं in the influence of trade wind. ये जो करंट चल रहा है इस करंट का नाम है नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट। नोट करो इसे, जो करंट इक्वेटर के नॉर्थ में चल रहा है उसका नाम क्या है, नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट। कहां से ओरिजिनेट हुआ ये? ये अफ्रीका की वेस्ट कोस्ट से ओरिजिनेट हुआ और अमेरिका की ईस्ट कोस्ट तक आया, साउथ अमेरिका की। जैसे साउथ अमेरिका की ईस्ट कोस्ट को हिट किया, क्या देखा था हमने थोड़ी देर पहले कि जैसे कोस्टल एरिया को हिट करते फिर पैरेलली मूव करते हैं। तो यहां से करंट्स ने एंटर किया किस तरफ, इस एरिया के अंदर, कैरेबियन सी के अंदर, और यहां करंट का नाम हो जाता है एंटेलीस करंट। क्या हो जाता है? एंटेलीस करंट। अभी तक कौन सा था? North equatorial current. North equatorial current थोड़ा सा आगे आया, कैरेबियन सी के अंदर आया। अब यहां पर इसका नाम क्या हो गया? एंटेलीस करंट। क्या नाम हो गया? एंटेलीस करंट। समझ में आया? इसके बाद जब एंटेलीस करंट इस गल्फ ऑफ मैक्सिको के अंदर एंटर करता है, पानी है वो तो गल्फ में भी जाएगा, तब इसका नाम हो जाता है फ्लोरिडा करंट।
ठीक है, जब एंटिलीज करंट गल्फ ऑफ मेक्सिको के अंदर एंटर करेगा तब इसका नाम हो जाएगा फ्लोरिडा करंट। फिर फ्लोरिडा करंट फ्लोरिडा स्ट्रेट से बाहर आएगा, ठीक है, पानी अंदर गया था ऐसे ही पानी बाहर भी आएगा, अब यहां तो रुक नहीं सकता, तो जैसे ही बाहर आएगा कहां से आएगा? फ्लोरिडा स्ट्रेट के अंदर से। स्ट्रेट क्या होती है मैंने आपको बताया भी है, आपको भी पता है, हम पहले डिस्कस कर चुके। तो इस फ्लोरिडा स्ट्रेट से ये फ्लोरिडा, फ्लोरिडा करंट बाहर आएगा और इस एंटिलीज करंट से मिल जाएगा। जैसे ही एंटिलीज करंट और फ्लोरिडा करंट आपस में मिलेंगे, यहां पर इसका नाम हो जाएगा क्या? गल्फ स्ट्रीम। ठीक है, ध्यान से समझो, एक बार और फिर से रिवाइज करेंगे। इक्वेटर पर चला नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, क्योंकि इक्वेटर के नॉर्थ में चल रहा है। नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट ने हिट किया साउथ अमेरिका को, गल्फ ऑफ कैरेबियन सी के अंदर एंटर किया, एक था एंटिलीज करंट, और जैसे गल्फ ऑफ मेक्सिको में गया उसका नाम हो गया फ्लोरिडा करंट। तो फ्लोरिडा करंट और एंटिलीज करंट ऐसे बाहर जाकर फिर से मिले। ठीक है, एक तो बाहर से निकल गया और एक गल्फ के अंदर चला गया। जो बाहर से निकला वो एंटिलीज और जो गल्फ के अंदर गया वो फ्लोरिडा। वो फ्लोरिडा और एंटिलीज आ-, आगे जाकर मिले और बन गए गल्फ स्ट्रीम। ठीक है, फिर गल्फ स्ट्रीम करंट ऊपर चलता है और ऊपर जाने के बाद यहां पर पहुंचते पहुंचते कौन सी विंड के इन्फ्लुएंस में आ जाएगा ये बताओ मुझे। यहां पर कौन सी विंड चलती मिड लेटीट्यूड पर? वेस्टर्ली विंड्स। याद रखना बेटा, मिड लेटीट्यूड पर कौन सी विंड चलेगी? Westerly winds. तो वेस्टर्ली विंड जैसे इसको पुश कर पाती, इतने में ऊपर से करंट्स आ गए, कौन से? Cold current. कोल्ड करंट का काम क्या है? कोल्ड करंट का काम है पोलार एरिया से ठंडे पानी को इक्वेटोरियल एरिया पर ट्रांसफर करना। तो कौन सा कोल्ड करंट आएगा यहां पर? कोल्ड करंट को हम अलग कलर से नोट करते हैं। कोल्ड करंट को मैं येलो कलर से बता रहा हूं, है ना, थोड़ा ब्लू कलर यहां पर दिखेगा नहीं तो मैं येलो कलर से दिखा रहा हूं, नोट कीजिएगा। कोल्ड करंट आता है यहां से, दिखाई दे रहा है? एक मिनट, येलो भी नहीं चलेगा, मैं दूसरा यूज करता हूं। ब्लैक से मैं दिखा रहा हूं कोल्ड करंट को। तो कोल्ड करंट ऊपर से नीचे की तरफ आया, यहां पर कोल्ड करंट का नाम होता है लेब्राडोर। ठीक है, तो लेब्राडोर कोल्ड करंट ऊपर से आया, दूसरा कोल्ड करंट आया ईस्ट ग्रीनलैंड करंट। तो एक लेब्राडोर करंट और दूसरा ईस्ट ग्रीनलैंड करंट, ये दोनों करंट्स आए और यहां पर आकर कोलाइड हो गए। समझ रहे हो क्या हुआ? इस तरफ से इक्वेटर तरफ से वार्म करंट चले और ऊपर पोल तरफ से कोल्ड करंट आए। कौन कौन सा? लेब्राडोर करंट और दूसरा ईस्ट ग्रीनलैंड करंट, वो दोनों आपस में आकर कोलाइड हो गए। कहां कोलाइड हो गए? ये जगह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस जगह का नाम है Newfoundland island, the Grand Bank. ठीक है, यहां पर न्यू Newfoundland island, Newfoundland island the Grand Bank, ये नोट करो, Newfoundland island the Grand Bank, Newfoundland island लिख दिया, द ग्रांड बैंक। यहां पर क्या हुआ है, यहां पर कोलिजन हुआ, किनका कोलिजन? वार्म ओशनिक करंट का और कोल्ड ओशनिक करंट का। लिख लिया, ठीक है। तो जैसे ही वार्म ओशनिक करंट और कोल्ड ओशनिक करंट आपस में टकराते हैं तो आप खुद देखो, एक तरफ है गर्म पानी हमारी बाल्टी के अंदर और दूसरी तरफ है ठंडा पानी हमारी बाल्टी के अंदर, और हम है बाथरूम के अंदर। तो बाथरूम के अंदर गर्म पानी और ठंडे पानी को मिलाओ, क्या होगा? भाप बनेगी, फोग बनेगी। तो यहां पर क्या होता है, इस ग्रांड बैंक पर जैसे ही एक तो गर्म पानी और दूसरा ठंडा पानी जैसे ही आपस में कोलाइड होते हैं तो कोलिजन के कारण यहां लूक वार्म वाटर हो जाता है, फोगी एटमॉस्फेयर हो जाता है, पूरे एटमॉस्फेयर के अंदर फोग ही फोग हो जाती है। यहां पर देखो, पहले ही दिखा देता हूं, दिस वन, जो जहाज है वो जहाज क्या हो जाता है, वो पूरा फोगी हो गया, वहां पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, एटमॉस्फेयर फोगी हो गया, तो जो विजिबिलिटी है वो रिड्यूस हो गई। और क्यों रिड्यूस हुई विजिबिलिटी? क्योंकि वार्म करंट और कोल्ड करंट आपस में आकर टकराए। तो वार्म और कोल्ड करंट कहां टकराए? The Grand Bank of Newfoundland island, जहां पर ये टकराए, जैसे ही पानी ठंडा और गर्म मिला तो पानी बना लूक वार्म। वो जब पानी का टेम्परेचर बहुत मॉडरेट हुआ तो यहां पर कई सारे जू प्लैंक्टन्स और फाइटोप्लैंक्टन्स आते हैं, पानी के अंदर तैरने वाले छोटे छोटे जीव। तो जू प्लैंक्टन्स और फाइटोप्लैंक्टन्स कहां पर आए? इस लूक वार्म वाटर के अंदर। और इन जू प्लैंक्टन्स और फाइटोप्लैंक्टन्स को खाने के लिए बड़ी बड़ी मछलियां आई, और जब बड़ी बड़ी मछलियां इस एरिया के अंदर उनको खाने के लिए आई तो क्या हुआ, मछुआरों ने जाल फेंकी और बहुत प्लेंटीफुल मछली यहां पर पकड़ी गई। तो न्यू फाउंडलैंड आइलैंड जो यहां पर है, यहां पर वर्ल्ड की सबसे अच्छी मछलियों का प्रोडक्शन होता है, मतलब मछलियों को पकड़ा जाता है। कहां पर? न्यू फाउंडलैंड आइलैंड के पास। और क्यों पकड़ा जाएगा? ज्योग्राफिकल फैक्टर क्या है? क्योंकि ये बेटा वो लोकेशन है जहां पर दो अलग अलग जलधाराएं आकर मिलती है, एक वार्म ओशनिक करंट और दूसरा कोल्ड ओशनिक करंट। तो वार्म और कोल्ड ओशनिक करंट टकराए और टकराने के कारण क्या हुआ, यहां पर एक लूक वार्म वाटर बना और उसी लूक वार्म वाटर के साथ साथ क्या हुआ, यहां पर फिश का प्रोडक्शन बहुत अच्छा हुआ, मछलियों का अच्छी से यहां पर पकड़ा गया। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के बाद वेस्टर्लीज के कॉन्टेक्ट में आने के बाद करंट चले, एक मिनट, वेस्टर्ली विंड के कांटेक्ट में आने के बाद करंट चले ईस्टर्न साइड। वो जैसे ईस्टर्न साइड चले तो करंट की एक ब्रांच तो आ गई नीचे, वो दूसरी ब्रांच कहां चली गई? ऊपर। ठीक है, तो जो ब्रांच ऊपर गई वो गई किस फॉर्म में? वो गई वार्म करंट, और इस वार्म करंट का नाम है नॉर्वेजियन करंट। कौन सा करंट? Norwegian current. ये करंट्स कहां से चले? न्यू फाउंडलैंड आइलैंड से ईस्टर्न साइड चले, और जो ईस्टर्न साइड चले उसका नाम था नॉर्थ एटलांटिक ड्रिफ्ट। तो ये north Atlantic drift eastern side चली, यहां पर अगर कोलाइड हुई आइसलैंड के पास, दो पार्ट में टूटी, एक पार्ट आया नीचे, और नीचे वाले जो पार्ट था उसका नाम हो गया कैनेरी करंट। नीचे जो आया वो हो गया कैनेरी करंट, और जो पार्ट ऊपर गया वो कौन सा बन गया? ऊपर जाने वाला पार्ट बन गया नॉर्वेजियन करंट। फिर से देखें, ग्रांड बैंक के पास वेस्टर्लीज विंड के कॉन्टेक्ट में आने के बाद करंट चले ईस्टर्न साइड, ईस्टर्न साइड जाने के बाद जैसे वो लैंडमास से टकराए, टकराने के बाद वो दो पार्ट में स्प्लिट हो गए। एक पार्ट अगेन इक्वेटर तरफ आ गया अपना जायर कंप्लीट करने कैनेरी करंट के फॉर्म में, और दूसरा पार्ट कहां चला गया? नॉर्वेजियन सी के अंदर, मतलब आर्कटिक रीजन के अंदर। अब इस करंट का इंपॉर्टेंस देख रहे हो आप। पहले तो क्या इसने मच्छी पकड़ने में साथ दिया, यहां पर मछलियों का प्रोडक्शन बहुत अच्छा हुआ। अब दूसरा क्या होगा, जब ये वार्म करंट, ये गर्म पानी का स्रोत जब कहां जाएगा? नॉर्वेजियन सी के अंदर, तो क्या होगा, ये पूरे यूरोप के साथ एक ब्लैंकेट का काम करेगा। मतलब जब विंटर के सीजन में यहां पर क्या हो, ठंड बहुत ज्यादा पड़ती है, और जैसे ये वार्म करंट यहां पर जाता है तो वार्म करंट जाने से क्या होता है, गर्मी बढ़ने लग जाती है। तो जो गर्मी बढ़ने लगती है तो यहां पर जितने भी पोर्ट हैं वो सारे के सारे पोर्ट आइस फ्री हो जाते हैं। मतलब उनके पास जो आइस है वो आइस होने लगती है मेल्ट। क्यों मेल्ट होने लगी? क्योंकि गर्म पानी आ रहा है। और जैसे ये आइस मेल्ट होने लगेगी, यहां पर क्या ट्रेड विंटर में भी चलता है। तो समझ रहे हो प्रकृति ने हमें क्या दिया है? प्रकृति ने हमें दिया है जलधाराएं, और वो ocean currents जिनको हम जानते भी नहीं, हमारे लिए कितने जरूरी है। यहां पर उन्होंने हमारा पेट भरा मछलियों को पकड़ाकर, और यहां पर उन्होंने क्या किया, यहां पर उन्होंने हमें गर्मी दी। जिस एरिया के अंदर बहुत ज्यादा ठंड थी उस एरिया के अंदर इन ocean currents ने वार्म जो क्लाइमेट था वो प्रोवाइड किया, वार्म फीलिंग दी। और इसलिए क्या होता, विंटर के मंथ में भी यहां के सारे के सारे पोर्ट्स चालू होते। दूसरा करंट कौन सा आ गया? Canary current. Canary cold current है। कैनेरी कोल्ड क्यों है और नॉर्वेजियन वार्म क्यों है, जबकि दोनों एक ब्रांच से निकले? ये समझने के लिए आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, वो मुझे पता है वो आसानी से समझ में आ जाएगा। यहां पर का जो वाटर है, ये वाटर पूरा ठंडा है, तो उस ठंडे पानी के कंपेयर में ये होगा गर्म।
और यहां का जो वाटर है ये इक्वेटोरियल रीजन का, ये वाटर पूरा है गर्म क्योंकि सन की लाइट ज्यादा है, तो इस वाटर के कंपेयर में ये जो पानी आ रहा है ये होगा ठंडा। तो इसीलिए एक ब्रांच से ही निकला हुआ कैनेरी कोल्ड करंट बना और दूसरा बना नॉर्वेजियन वार्म करंट। क्यों? क्योंकि नॉर्वेजियन ठंडे इलाके में जा रहा है और कैनेरी गर्म इलाके के अंदर आ रहा। तो जो गर्म इलाके के अंदर आ रहा वो पहले से ही भले, भले ही गर्म हो, बट इससे तो ठंडा ही होगा। तो ये बन जाएगा कोल्ड करंट और ये बन गया वार्म करंट। तो वार्म नॉर्वेजियन जो करंट है, ये नॉर्वेजियन करंट इस एरिया के अंदर गर्मी देता है, ब्लैंकेट का काम करता है विंटर में, और यही कैनेरी करंट इन एरिया को ठंडक देता है जो कि इक्वेटोरियल रीजन के बिल्कुल पास-पास है। तो ये कौन से करंट बने? ये करंट बने हमारे नॉर्थ अटलांटिक ओशन के, North Atlantic equatorial current, Antilles current, Florida current. फिर बाहर निकले और बना गल्फ स्ट्रीम, ऊपर गया और न्यू फाउंडलैंड आइलैंड के बाद कोल्ड करंट से टकराया। कौन कौन से? लेब्राडोर करंट से और ईस्ट ग्रीनलैंड करंट से। और फिर इसने ईस्टवर्ड फ्लो करना स्टार्ट किया। कहां पर फ्लो करना स्टार्ट किया? ईस्टवर्ड फ्लो करने के बाद आइसलैंड से टकराया, एक ब्रांच आ गई नीचे कैनेरी करंट के नाम से और दूसरी ब्रांच चली गई ऊपर नॉर्वेजियन करंट के नाम से। और यहां पर बीच में इस एरिया के अंदर जो बना उसे क्या बोला हमने? जायर। यहां पर बना जायर। और यहां पर एक ऐसा समुद्र बनेगा, ओशियन के बीच में एक ऐसा समुद्र बनेगा जो किसी भी लैंडमास से अपनी बॉडी टच नहीं करेगा। एकमात्र समंदर है ये पूरी दुनिया के अंदर। ये ऐसा ओशियन, ऐसा समुद्र है जो सागर के बीच में, सागर और समुद्र में अंतर पता होगा आपको, सागर जो होते हैं वो सिर्फ पांच है और समुद्र छोटे-छोटे और बहुत सारे हैं। तो इन ओशियन के बीच में एकमात्र सी है जो किसी भी कोस्टल एरिया से बॉर्डर टच नहीं करता। वो क्या है उसका नाम हम आगे जानते हैं। तो यहां बना जायर, आगे देखते हैं। अब देखो समझ में आ गया होगा आपको सारा। पहले चला नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, ठीक है, नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट चला और नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट का एक ब्रांच कैरेबियन सी के अंदर गया, उसका नाम रहा एंटेलिस करंट। एंटेलिस करंट का जो पार्ट गल्फ ऑफ मैक्सिको के अंदर गया उसका नाम हो गया फ्लोरिडा करंट। दिख रहा है यहां पर फ्लोरिडा करंट और एंटेलिस करंट अगेन मिले और बन गई गल्फ स्ट्रीम। गल्फ स्ट्रीम आगे गई Newfoundland island Grand Bank के पास जाकर ये टकराई किससे? लेब्राडोर कोल्ड करंट से और ईस्ट ग्रीनलैंड करंट से। टकराने के बाद ये नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट के नाम से चली आइसलैंड की तरफ और इसकी एक ब्रांच टूटकर कहां आ गई? कैनरी करंट के फॉर्म में नीचे इक्वेटर की तरफ, और दूसरी ब्रांच आ गई नॉर्वेजियन करंट के फॉर्म में नॉर्वे की तरफ। ठीक है, तो इसने यहां पर वार्मिंग इफेक्ट दिया और इसने यहां पर कूलिंग इफेक्ट दिया। और इस जायर के बीच में जो सी बना, इस सी का नाम है सारगेस्को सी। ठीक है, इस सी का क्या नाम है? इस सी का नाम है सारगेस्को सी। एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन NDA के अंदर पूछे गए हैं कि ऐसा कौन सा सी है जो किसी भी कोस्टल एरिया से बॉर्डर टच नहीं करता। तो ऐसा सी जो किसी भी कोस्टल एरिया से बॉर्डर टच ना करे, उस सी का नाम है सारगेसो सी। और इसे सारगेसो सी बेटा इसलिए कहा गया है क्योंकि इसके अंदर एक वीड होता है, W double E D, weed. Weed मतलब वो वीड नहीं जो आप समझ रहे हो, वीड एक एक्सोटिक स्पीसीज होती है प्लांट की जो कि समुद्र के अंदर उगती है। तो उस एक्सोटिक वीड का नाम है सार्गेजम। वो सार्गेजम नाम का वीड यहां पर उगता है, इसलिए इसको सार्गेस्को सी कहा गया है। तो इसको नोट कर लो, ये वो सी है जो कि किसी भी कॉन्टिनेंट से अपनी बॉर्डर टच नहीं करता। ये NDA ने पूछा हुआ है, ये तो पूछा ही है, बट इन सारे करंट्स के ऊपर क्वेश्चन पूछे हैं। क्वेश्चन पता कैसे पूछे जाते हैं? क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर कौन सा करंट विभिन्न है। चार करंट्स के नाम होते हैं और बोलते हैं कि इन चारों में से ऐसा कौन सा करंट है जो कि डिफरेंट है। वो डिफरेंस आपको कैसे पता करना पड़ेगा? वो दे देंगे एक तो गल्फ स्ट्रीम, एक दे दिया फ्लोरिडा करंट, एक दे दिया ईस्ट ग्रीनलैंड करंट, ठीक है, और एक करंट किसी दूसरे समंदर का दे देंगे और फिर पूछेंगे आपसे कि इन करंट्स में डिफरेंट करंट कौन सा है। तो आपको वो करंट पता होना चाहिए जो किसी दूसरे ओशन के अंदर चलता हो, वो आपको पता चल जाएगा। आप इसको नोट करो जो मैंने ये बताया, इसको नोट करने के बाद इसको बार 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 रिवाइज करो, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। वो मैं उम्मीद रखता हूं कि यहां से क्वेश्चन बिल्कुल उठेगा, क्योंकि यहां से बहुत सारे क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। यहां पर ये दिखाई दे रहा आपको ये जायर, ये North Atlantic current, Antilles current, Florida current, Gulf Stream, North Atlantic drift, Canaries current घूमकर बना लिया एक जायर। और ये जो जायर बना, इस जायर के बीच में जो सी है, इस सी का नाम क्या हो गया? सार्गेस्को सी। और ये है वो सी वीड जो कि इसके अंदर उगता है। दूसरा, फोक कहां बनती है? न्यू फाउंडलैंड आइलैंड पर, ठीक है, न्यू फाउंडलैंड आइलैंड के ऊपर फोक बनेगी। अब वैसे के वैसे हम south equato-, south Atlantic ocean currents की बात करेंगे तो साउथ अटलांटिक OCEAN CURRENT में भी सिमिलर, पहले हम यहां से चले, किस नाम से? South equatorial current. South equatorial current से हम चले ईस्ट टू वेस्ट, फिर यहां पर चले और नाम हो गया ब्राजील करंट, ठीक है। ब्राजील करंट नीचे गया, यहां से कोल्ड करंट आया, कोल्ड करंट को दूसरे कलर से प्लॉट करते हैं, यहां पर आया कोल्ड करंट और इस कोल्ड करंट का नाम है फॉकलैंड करंट। तो कोल्ड करंट फॉकलैंड और वार्म करंट ब्राजील, ये आपस में टकराए और फिर ये ईस्टवर्ड बहना स्टार्ट किए, नाम बना W W D, west wind drift. तो डब्ल्यू डब्ल्यू डी ऊपर गया, यहां पर जाकर इसने कोलाइड किया किससे? साउथ अफ्रीका से। साउथ अफ्रीका दिख रहा है, साउथ अफ्रीका से कोलाइड करने के बाद ऊपर गया और ऊपर जाने के बाद अपना जायर कंप्लीट कर लिया। ये यहां पर दिख रहा है आपको South equatorial current, south equatorial current नाम बना ब्राजील करंट। पूरा अब एक ओशन को डीप में समझ लिया ना, सारे ओशन के करंट ऐसे ही चलेंगे, वो आपको एक एक करके सब समझ में आ जाएंगे। South equatorial current, Brazil current, Falkland current से मिला, फॉकलैंड करंट से मिलने के बाद बना वेस्ट विंड ड्रिफ्ट, उसकी एक ब्रांच ने हिट किया साउथ अफ्रीका को और ऊपर गई, यहां पर इस ब्रांच का नाम हो गया बेंगुएला करंट। क्या नाम हो गया? बेंगुएला करंट। और बेंगुएला करंट जाकर किसमें मिल गई? साउथ इक्वेटोरियल करंट के अंदर। और क्या बन गया यहां पर? जायर। समझ में आया? South equatorial current, Brazil current, Falkland current, west wind drift, Benguela current, वो वापस जायर कंप्लीट। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ रहा होगा, और अगर कहीं पर भी डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम इसके ऊपर आगे भी डिस्कस करेंगे। बट बेटा मेरा बस एक मानना है, ये ocean currents आपको लर्न होना चाहिए, क्योंकि मुझे बहुत उम्मीद है कि यहां से बहुत सारे क्वेश्चन उठे हुए हैं और क्वेश्चन आगे भी जाएंगे, और मैं नहीं चाहता कि आपका एक भी क्वेश्चन कटे, क्योंकि वो मेरा खुद का अपमान होगा मेरी खुद की नजरों के अंदर कि मैंने, मैंने आपको सिखाया और आपसे वो क्वेश्चन नहीं बन पाए। तो आप आराम से देखो इस चीज को, बार बार देखो, क्वेश्चन जरूर बनेंगे। ठीक है, अब साउथ इक्वेटोरियल करंट को जानते हैं, सेम जैसे कि हमने नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट को देखा, तो पहला क्या? साउथ इक्वेटोरियल, ब्राजील करंट, फिर कोल्ड करंट के नाम से कौन सा आया? Falkland current. फॉकलैंड करंट के बाद वेस्ट विंड ड्रिफ्ट ऊपर गई, ऊपर जाने के बाद उसकी एक ब्रांच जिसने अफ्रीका के वेस्टर्न कोस्ट को हिट किया वो बन गई बेंगुएला करंट, और बेंगुएला करंट ऊपर गई और ऊपर जाने के बाद वो क्या जायर कर दिया कंप्लीट। ठीक है, अब वार्म करंट क्या काम करते हैं? वार्म करंट जब ठंडे इलाके में जाते हैं तो टेम्परेचर को रेस कर देते हैं, बिल्कुल रेस करेंगे। जब गर्म पानी की जलधाराएं ठंडे इलाके के अंदर जाएगी तो वहां के तापमान को बढ़ा देगी। वही कोल्ड करंट, जो कोल्ड करंट होते हैं, कोल्ड करंट इन एरिया के अंदर आते हैं जिन एरिया के अंदर क्या हो, पानी गर्म हो, तो यहां के पानी को क्या कर देते हैं, ठंडा। और जो एडजेसेंट लैंडमास है, जैसे ये वाला एरिया, इस एरिया को कूलिंग इफेक्ट प्रोवाइड करेंगे। और जब एरिया को ठंडा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, थोड़ा सा एक बार और कॉन्सेप्ट की उम्मीद रखता हूं मैं आपसे, क्लाइमेटोलॉजी के अंदर ले जाना चाह रहा हूं आपको। जब इस एरिया के अंदर ये कोल्ड करंट टेम्परेचर रिड्यूस कर देगा तो क्या हो जाएगा, यहां पर टेम्परेचर लो, और टेम्परेचर लो हो गया तो प्रेशर हाई, हाई प्रेशर हो गया, टेम्परेचर लो हो गया। तो जिस एरिया पर प्रेशर हाई होता वहां पर कभी बारिश नहीं होती। ये हम पहले भी पढ़ चुके क्लाइमेटोलॉजी के अंदर। बारिश रेनफॉल वही होती है जहां पर प्रेशर लो होता है, टेम्परेचर ज्यादा होता है। तो यहां पर क्या हो गया, इस कोल्ड करंट ने क्या दिक्कत दे दी, इस कोल्ड करंट ने एरिया को कर दिया ठंडा, और जैसे एरिया हुआ ठंडा तो यहां पर बारिश हो गई बंद। तो कोल्ड करंट कहां चल रहे हैं? कोल्ड करंट हमेशा कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न कोस्ट पर चल रहे हैं, और इसी कारण कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न कोस्ट पर हमें मरुस्थल यानी डेजर्ट्स देखने को मिलते हैं। अभी थोड़ा देखो ना, यहां पर ये जो कोल्ड करंट आया कैनेरी करंट, इस कैनेरी करंट ने इस एरिया को ठंडा कर दिया, तो यहां पर बारिश नहीं हुई तो बन गया वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेजर्ट जिसका नाम है सहारा। दूसरा ये करंट जब ये यहां पर गया तो इसने इस एरिया को ठंडा कर दिया, तो ये क्या बन गया? नामीबियन करंट, नामीबियन डेजर्ट। मतलब जब करंट किसी एक एरिया से पास हो रहे तो उस एरिया को गर्म कर रहे हैं या ठंडा कर रहे हैं अपने टेम्परेचर के अनुसार, तो इस कोल्ड करंट ने इसको कर दिया ठंडा, वो जैसे ये ठंडा हुआ तो बारिश हो गई बंद, और बारिश हुई बंद तो बन गया मरुस्थल। तो ये थे अटलांटिक ओशन के करंट। अब अटलांटिक ओशन के करंट्स में वार्म करंट कौन कौन से उनकी बात करते हैं। पहला थे North Atlantic current, warm current cold current याद रखना हमको। तो पहले वार्म करंट की बात करेंगे अटलांटिक ओशन के। तो वार्म करंट में कौन सा है? North equatorial current, Antilles current, Florida current, North Atlantic drift, Norwegian current, South equatorial current and Brazil current. ये करंट्स जो है जो अटलांटिक ओशन के अंदर चलते हैं, ये सारे के सारे करंट्स बेटा वार्म करंट्स हैं। कौन से करंट्स हैं? वार्म करंट्स हैं। तो आप अपने जो नोट्स हैं उस नोट्स में वार्म करंट्स को अलग मेंशन कर लो, ठीक है, किस ओशन के? अटलांटिक ओशन के। अब इन वार्म करंट्स के बाद अगला जो हम बात करेंगे वो अटलांटिक ओशन के कोल्ड करंट की बात करेंगे। तो अटलांटिक ओशन में कौन कौन से कोल्ड करंट चलते हैं? पहला लेब्राडोर करंट। लेब्राडोर करंट कहां चलता है? ग्रीनलैंड के वेस्ट में। ग्रीनलैंड जो वर्ल्ड का सबसे बड़ा आइलैंड है, इस आइलैंड के वेस्ट में जो चलता है that is Labrador current, और इसके ईस्ट में जो चलता है that is East Greenland current. फिर कैनेरी करंट जो कि सहारा डेजर्ट बनाता है, और दूसरा नामीबियन करंट, बेंगुला करंट जो कि नामीबियन डेजर्ट बनाता है, और यहां पर आता है फॉकलैंड करंट। तो ये क्या हो गए? ये करंट्स हो गए किस एरिया के? ये करंट्स हो गए हैं अटलांटिक ओशन के कोल्ड करंट, ठीक है। तो ये सिर्फ इतना था अटलांटिक ओशन के बारे में। अब हम बात करेंगे पैसिफिक ओशन के करंट की। अटलांटिक ओशन के करंट समझ में आए, फिर से देखो वीडियो को, वापस रिवाइव करो और उसको चेक करो कि आपको वो सारे करंट्स के नाम याद हुए हैं कि नहीं हुए। आगे हम देखते हैं पैसिफिक ओशन के करंट। पैसिफिक ओशन के करंट भी बेटा एग्जैक्टली सेम होंगे। क्या? नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है ना, जैसे अटलांटिक में था। नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट को कौन सी विंड ला रही? Easterly wind, east to west. और इन्होंने हिट किसको किया? फिलीपींस आइलैंड को। और फिलीपींस आइलैंड को हिट करने के बाद ये पैरेलली चले, क्योंकि कॉन्टिनेंट के ऊपर तो चढ़ नहीं सकते, और जब कॉन्टिनेंट के ऊपर नहीं चढ़ेंगे तो यहां से क्या करेंगे? पैरेलली मूव करेंगे। तो यहां पर कौन सा करंट बना? यहां पर बना कुरोशिवो करंट, नाम है कुरोशिवो।
ठीक है, तो यहां बना कुरोशियो करंट। अब कुरोशियो करंट नॉर्थवर्ड गया, काम क्या है इनका, गर्म पानी को वहां ले जाना है पोल पर। तो ये कुरोशियो करंट चला ऊपर, और जैसे कुरोशियो करंट ऊपर चला तो ऊपर से कोल्ड करंट आ गए। उनका भी तो बेचारों का काम है उनके ठंडे पानी को किसी दूसरी जगह पर लेकर जाना जहां पर पानी गर्म हो। तो कुरोशियो करंट यहां से नीचे की तरफ आए और नीचे की तरफ आने के बाद वो किसको हिट कर गए, कुरोशियो करंट हिट कर गए ओयाशिवो करंट और कामचाटको करंट को। एक मिनट में थोड़ा सा फिर से बोल रहा हूं, शायद थोड़ा सा मिसमैच हो गया। कुरोशियो करंट नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा और कोल्ड करंट आएगा जिसका नाम है ओयाशिवो और ओखाटस। ओयाशिवो को और कहा जाता है कामचाटका करंट। तो ओयाशिवो ओखोटस करंट आए नीचे की तरफ। जैसे वहां पर कौन से करंट आए थे, लेब्राडोर करंट आया था और ईस्ट ग्रीनलैंड करंट आया था, ये दोनों नीचे उतरे थे। उसी तरीके से ओखोटस ओयाशिवो करंट भी नीचे आए। वो नीचे आने के बाद वो टकरा गए कुरोशिवो से। टकराने के बाद जैसे नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट था, यहां पर नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट बन गया, फिर नॉर्थ पैसिफिक करंट। इस नॉर्थ पैसिफिक करंट ने हिट किया यूएसए या फिर नॉर्थ अमेरिका। तो यूएसए को हिट करने के बाद ये दो ब्रांच में स्प्लिट हो गया। जो नॉर्थ में गया गर्म ठंडे पानी में वो बन गया वार्म करंट, अलास्कन करंट, और जो साउथवर्ड आया वो बन गया कैलिफोर्नियन करंट। और इस साउथवर्ड आए हुए कैलिफोर्नियन करंट ने यूएसए के अंदर कूलिंग इफेक्ट दिया और यहां पर बना दिया सोनोरन डेजर्ट। ठीक है, तो सोनोरन डेजर्ट के बाद ये घूमकर जो गया था वापस नीचे आ गया और इसने अपना कर दिया जायर complete. Exactly same southern hemisphere में भी क्या हो रहा है, आप टेंशन मत लो, अगली स्लाइड के अंदर हम खुद बनाएंगे करंट्स। ठीक है, इसी ये जो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट के जो बहुत सारे यहां पर हो गए उनको एक एक करके फिर से देखेंगे। सदर्न साइड भी exactly same south equatorial current चला, ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट चला ऑस्ट्रेलिया के ईस्ट कोस्ट पर, और फिर नीचे से जो आ रहा था वेस्ट विंड ड्रिफ्ट, ये वही वेस्ट विंड ड्रिफ्ट है जो कि अटलांटिक ओशन में नीचे नीचे चल रहा था। तो वेस्ट विंड ड्रिफ्ट यहां पर आया, वो इसको पुश करके आगे लेकर गया, फिर ये बन गया Peruvian current, cold current. Peruvian current ने साउथ अमेरिका की वेस्टर्न कोस्ट को हिट किया और साउथ अमेरिका की वेस्टर्न कोस्ट को हिट करने के बाद यहां पर अगेन क्या कर दिया, कूलिंग इफेक्ट प्रोवाइड कर दिया। वो कूलिंग इफेक्ट प्रोवाइड करने से क्या हो गया, यहां पर टेम्परेचर कम हो गया, प्रेशर ज्यादा हो गया, बारिश हो गई बंद और वर्ल्ड का ड्राइएस्ट डेजर्ट बन गया जिसका नाम है आटाकामा। तो आटाकामा डेजर्ट बना और ये घूमकर फिर से जायर बन गया। अब बिना आपको कंफ्यूज किए ये करंट्स मैं खुद बनाऊंगा। तो पहला हमारा हुआ north equatorial current. North equatorial current Philippines island के पास आया और नाम हो गया कुरोशिवो। क्या नाम हो गया बेटा? कुरोशिवो करंट। और कुरोशिवो करंट पैरेलली ऊपर चला जापान की तरफ। जब ये यहां पर पहुंचा तो ऊपर से यहां से आया ओखोटस्क करंट, और इस एरिया से आया ओयाशिवो। ठीक है, तो ओखोटस्क ओयाशिवो करंट आए, ये दोनों कोल्ड करंट है और ये टकरा गए किससे? जापान के पास कुरोशिवो करंट से। अब वार्म और कोल्ड करंट आपस में टकराएंगे तो क्या होगा? ये करंट जो है ये हमारा वार्म करंट है, ये तीर की तरह होते जैसे राम और रावण, इन्होंने एक दूसरे को तीर मारे थे ना, बस वैसे के वैसे ही तीर चल रहे हैं कि यहां से कोल्ड करंट्स के तीर आ रहे हैं और यहां से वार्म करंट के तीर जा रहे हैं। अब वार्म और कोल्ड करंट के तीर टकराए कहां पर? ये टकराए जापान के पास, और जापान के पास जैसे टकराए तो क्या हो जाएगा? अगेन सेम कंडीशन जो हमने पहले पढ़ी थी, जैसे वो वार्म और कोल्ड करंट टकराएंगे पानी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? लूक वार्म, जन यहां पर बन जाएगी फोग, फाइटोप्लैंक्टन्स जू प्लैंक्टन्स आएंगे और फाइटोप्लैंक्टन्स और जू प्लैंक्टन्स को खाने के लिए क्या आएगी? मछलियां, और उन मछलियों को पकड़ने के लिए जापान चला जाएगा समुद्र के अंदर। वो जापान तो मछलियों पकड़ने में इतना माहिर है कि जापान वेल रांचिंग के लिए जाना जाता है, वेल रैंचिंग के लिए। बड़ी बड़ी जो विश्व की सबसे बड़ी मछली है, सबसे बड़ा जानवर है वेल, ब्लू वेल, उस ब्लू वेल का शिकार करते हैं जापान के लोग और उस ब्लू वेल को मार देते हैं और पूरा गांव फिर नोस्त फरमाता वहां पर बैठकर उसे खाता है। तो क्या होता है, ये इस एरिया के अंदर फोगी एटमॉस्फेयर बनेगा, वो फोगी एटमॉस्फेयर बनने के साथ साथ करंट चलेगा ईस्टवर्ड। कौन सी विंड के इन्फ्लुएंस में जा रहा है? ये कौन सी विंड के इन्फ्लुएंस में जा रहा है? ये जा रहा है वेस्टर्ली विंड के, और इसका नाम होगा नॉर्थ पैसिफिक करंट। फिर north Pacific current North America को हिट करने के बाद इसकी एक ब्रांच ऊपर जाएगी और इसका नाम हो जाएगा अलास्कन करंट, और इसकी एक ब्रांच जो साउथ में जाएगी, इस ब्रांच का नाम हो जाएगा, क्या नाम हो जाएगा? इसका नाम हो जाएगा कैलिफोर्नियन करंट। तो कैलिफोर्नियन करंट नीचे आया, वार्म करंट अलास्कन करंट ऊपर गया। ठीक है, अलास्कन करंट वार्म करंट बन गया, कैलिफोर्नियन करंट कोल्ड करंट बन गया, और ये मिलकर बन गया जायर। तो ये है अटलांटिक ओशन के करंट्स, इन्हें नोट करना आपको। पहला नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, दूसरा नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट के बाद क्या आया? कुरोशिवो करंट। कुरोशिवो करंट के बाद कुरोशिवो करंट से टकराए ओयाशिवो और ओखोटस्क करंट, फिर ओयाशिवो ओखोटस्क करंट आपस में टकराने के बाद ईस्टवर्ड चले, जैसे वो नॉर्थ अमेरिका से टकराए वो बन गए Alaskan current and Californian current. Alaskan current northward चला गया, कैलिफोर्नियन करंट साउथवर्ड आ गया। कैलिफोर्नियन करंट साउथवर्ड आकर इक्वेटर पर जाकर उसने अपना जायर कर दिया कंप्लीट। ठीक है, अब सदर्न हेमिस्फीयर की बात कर लेते हैं पैसिफिक ओशन के अंदर, south Pacific ocean current, ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट। फिर यहां पर क्या आती है, क्या नाम है उसका, वेस्ट विंड ड्रिफ्ट। तो ये वेस्ट विंड ड्रिफ्ट नीचे चल रही थी, इस वेस्ट विंड ड्रिफ्ट के इन्फ्लुएंस में करंट यहां पर आ गए, वेस्टर्लीज के इन्फ्लुएंस में, फिर इस तरफ चले गए। तो यहां पर जो करंट गए इसका नाम क्या होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एल नीनो लानिना के लिए जाना जाता है ये। हमें टाइम मिलेगा तो इंडियन ज्योग्राफी के अंदर हम एल नीनो लानिना की भी बात करेंगे, बट फिलहाल हम वही चीजें देखेंगे जो एग्जाम के अंदर ज्यादा आती है, और हम बात करेंगे करंट्स की। तो यहां पर ये जो करंट जा रहा कोल्ड करंट के नाम में, इसका नाम होता है हम्बोल्ट एंड पेरुवियन। हम्बोल्ट और पेरुवियन दोनों नाम से जाना जाता है। तो हम्बोल्ट और पेरुवियन क्या है, ये कोल्ड करंट है, और ये कोल्ड करंट इस एरिया को कर देगा ठंडा, और जब इस एरिया को ठंडा कर देगा तो क्या हो जाएगा, यहां पर बारिश हो जाएगी खत्म। वो बारिश जब हो जाएगी खत्म या कम, तो यहां बन जाएगा वर्ल्ड का ड्राइएस्ट डेजर्ट, जिसका नाम है आटाकामा। ये आप ऑलरेडी जानते हो कि वर्ल्ड का ड्राइएस्ट डेजर्ट आटाकामा है, और वो क्यों बना, इस कोल्ड और पेरुवियन करंट के कारण। ये ठंडे करंट है, इनने यहां पर गर्मी कम कर दिया तो बारिश कम हो गई। तो ये कोल्ड करंट बना आटाकामा, कोल्ड डेजर्ट बना आटाकामा। ये जाकर मिल गए इक्वेटोरियल करंट से और बना दिया जायर। ठीक है, तो ये कौन से ओशन के करंट थे, ये थे पैसिफिक ओशन के करंट। अटलांटिक ओशन के करंट हो गए, पैसिफिक ओशन के करंट हो गए। अब आपको बस ये याद रखना है कि कौन से करंट अटलांटिक के थे और कौन से करंट पैसिफिक ओशन के थे। अब हम बात करेंगे पैसिफिक ओशन के अंदर वार्म करंट्स के बारे में। तो वार्म करंट्स में पैसिफिक ओशन में पहला north equatorial current. North equatorial current exactly same है जैसा हमने अटलांटिक ओशन के अंदर भी पढ़ा था। तो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, फिर कुरोशियो करंट जो कि फिलीपींस आइलैंड से जापान की तरफ जाता है, फिर नॉर्थ पैसिफिक करंट जो कि जो वेस्ट वेस्टर्ली विंड्स होती है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में उनके कारण चलता है, ये वाला north Pacific current. North Pacific current के बाद अलास्कन करंट, वहां पर नॉर्थ अमेरिका की वेस्टर्न कोस्ट तरफ दिख रहा है आपको अलास्कन, अलास्का के वेस्ट में। फिर आता है साउथ इक्वेटोरियल करंट जो यहां चलता है, साउथ इक्वेटोरियल करंट, फिर आ जाएगा ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट। तो ये जो करंट्स हैं ये करंट्स वार्म करंट्स हैं जो पैसिफिक ओशन के अंदर चलते हैं। इन्हीं वार्म करंट्स के बाद कौन से कोल्ड करंट है जो पैसिफिक ओशन में चलते हैं, तो वो है ओखाटस एंड ओयासिवो और कामचाटका करंट। ओखाटस करंट जो ओखाटस सी से आता है, यहां पर जो करंट्स आ रहे हैं ना, उन करंट्स के साथ साथ वो करंट्स जहां से ओरिजिनेट होकर आ रहे हैं उस लोकेशन को भी आपको याद रखना है, क्योंकि वर्ल्ड ज्योग्राफी का बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि कहीं से क्वेश्चन उठकर आते हैं किसी भी वाटर बॉडीज से, तो ओखोटस करंट, ओखोटस सी से आ रहा, ओयोशिवो करंट, ओयाशिवो सी से आ रहा। बाकी जो कामचाटका है, कामचाटका एक पेनिनसुला है जो यहां पर है, तो कामचाटका पेनिनसुला को टच करते हुए जो करंट आ रहा है उसका नाम है ओयाशिवो और कामचाटका करंट। तो ये दोनों कोल्ड करंट है, ये दोनों कोल्ड करंट कुरोशिवो से मिलते हैं। और दूसरा यहां पर कोल्ड करंट है कैलिफोर्नियन करंट, यहां पर लिखा हमने Californian current, then west wind drift जो नीचे चलता है, ये हो गया अगला कोल्ड करंट। और उसके बाद South Pacific current, this one cold current, and last one is Peruvian current. वो पेरुवियन करंट को हम क्या बोलते हैं? पेरुवियन करंट को हम बोलते हैं हम्बोल्ट करंट भी। वो पेरुवियन करंट किसके लिए जरूरी है? पेरुवियन करंट जरूरी है साउथ अमेरिका की वेस्टर्न कोस्ट पर जो डेजर्ट बना है उस डेजर्टिक कंडीशन के लिए। तो ये थे कोल्ड करंट पैसिफिक ओशन के। अब हमने कौन-कौन से ओशन कंप्लीट कर लिए? अटलांटिक ओशन और पैसिफिक ओशन। अब अटलांटिक ओशन और पैसिफिक ओशन में दो पॉइंट है जो कि सिमिलर है, जो कि इंडियन ओशन को उनसे अलग करता है। इंडियन ओशन एक यूनिक है। क्यों यूनिक है? क्योंकि उसके अंदर इंडिया है? नहीं, ऐसा नहीं है। इंडियन ओशन की यूनिकनेस के कारण अलग है। पैसिफिक ओशन और दूसरा अटलांटिक ओशन, इन दोनों में कॉमन बात क्या है कि ये नॉर्थ और साउथ दोनों साइड से खुले हुए हैं। मतलब नॉर्दर्न साइड से नॉर्दर्न पोल भी आ सकता है और सदर्न साइड से सदर्न पोल भी। बट इंडियन ओशन में ऐसा नहीं है। इंडियन ओशन में जब आप नॉर्थ इंडियन ओशन की बात करोगे तो नॉर्थ इंडियन ओशन में यहां पर हमारा प्रायद्वीपीय इंडिया है, हमारा देश है, हमारा भारतवर्ष है, जिसके कारण ये पानी पोल तक नहीं जा पाता, तो ये पानी यहीं से लौटेगा। समझ रहे हो इंडियन ओशन का एनामोलस बिहेवियर यहां पर कि इंडियन ओशन में ऊपर की तरफ नहीं खुला, यहां पर डायपोल नहीं है, दो पोल जैसे दूसरे ओशन के अंदर थे। कौन कौन से थे? पैसिफिक ओशन में साउथ पोल तक पानी जाता था और नॉर्थ पोल तक भी जाता था। अटलांटिक ओशन में भी साउथ पोल तक पानी जाता था और नॉर्थ पोल तक भी जाता था। बट इंडियन ओशन में पानी नॉर्थ पोल तक नहीं जा सकता। नॉर्थ इंडियन ओशन एक अलग रोल प्ले करता है। तो नॉर्थ इंडियन ओशन के अंदर चलने वाले करंट्स, यानी नॉर्थ इंडियन ओशन के अंदर चलने वाला ही जलधाराएं, ये जलधारा सीजन टू सीजन चेंज होती है। जब समर सीजन आता है तो समर सीजन में इंडिया में क्या होता है? समर सीजन के जस्ट बाद इंडिया में स्टार्ट होता है द माइटी इंडियन मानसून, और उस मानसून को हम साउथ वेस्ट मानसून भी कहते हैं, क्योंकि साउथ वेस्ट मानसून ऐसे आता है साउथ और वेस्टर्न साइड से। तो इसी साउथ वेस्ट मानसून को फॉलो करते हुए जो करंट चलेंगे, तो पहला करंट कौन सा हुआ? हर ओशन की तरह जो कॉमन करंट होता है जिसका नाम है north equatorial current of Indian Ocean. फिर north equatorial current of Indian Ocean come in the influence of south west monsoon, और इसका नाम हो जाएगा South west monsoon current, ठीक है। जो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट था, नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट किसके इन्फ्लुएंस में आया? नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट आया इन्फ्लुएंस में किसके? जो मॉनसून की हवाएं होती है उन मॉनसून की विंड्स के इन्फ्लुएंस में आया नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट। कौन से सीजन में? याद रखना समर। तो समर सीजन में कौन सा मॉनसून आता है? समर सीजन में और समर सीजन के बाद साउथ वेस्ट मॉनसून। तो उस साउथ वेस्ट मॉनसून के इन्फ्लुएंस में करंट चला, एक वार्म करंट, और वही वार्म करंट घूमकर आकर मिल गया किससे? इस हमारे इक्वेटोरियल करंट से। यहां पर बना दिया जायर। तो ये कौन सा करंट है? ये एकमात्र करंट है जो समर में चलता है और इस करंट का नाम है, इस करंट का नाम है, क्या नाम है? South west monsoon current. Simple है, बिल्कुल सिंपल है। समर में एक करंट चलता है और उस करंट का नाम है साउथ वेस्ट मॉनसून करंट। वही विंटर के सीजन की बात करते हैं, ये समर हो गया, समर के बाद अब विंटर की तरफ चलते हैं। विंटर में क्या होता है? हवाएं लौटती है इंडिया से। जब विंटर में क्या होता है? विंटर में आता है नॉर्थ ईस्ट मॉनसून, या फिर जिसे हम रिट्रीटिंग मॉनसून भी कहते हैं। रिट्रीटिंग मॉनसून कारण बनता है कि अक्टूबर और नवंबर में जब विंड्स इंडिया ठंडा हो जाता है, क्योंकि सन चला जाता है सदर्न हेमिस्फीयर में, तो जैसे इंडिया ठंडा होगा तो इंडिया पर बन जाएगा हाई प्रेशर, तो विंड्स बाहर की तरफ निकलेगी और ये विंड्स नाम ले लेगी नॉर्थ ईस्ट मॉनसून का। याद रखना नॉर्थ ईस्ट मॉनसून, जिसे रिट्रीटिंग भी कहा जाता है मॉनसून का। नॉर्थ ईस्ट मॉनसून जो होता है वो कारण बनता है कि तमिलनाडु के अंदर बारिश होती है। तमिलनाडु में बारिश कब होती है? तमिलनाडु में बारिश बेटा अब जाकर स्टार्ट होगी मिड अक्टूबर के बाद। मतलब पूरा देश, पूरा भारत जून में बारिश आई है पूरे देश के अंदर, सेलिब्रेशन हुआ, पक्षी चहचहाने लगे, प्रेमियों जो प्रेमी लोग होते हैं वो आपस में हाथ पे हाथ बांधकर घूमने लगे, एक बरसात का मौसम आया, मुलाकात का मौसम आया। वो कब हो गया पूरे इंडिया में? वो हो गया जून में। बट तमिलनाडु को इस चीज को देखने के लिए अक्टूबर नवंबर तक का इंतजार करना पड़ता है। और अक्टूबर नवंबर में क्या होता है? अक्टूबर नवंबर में रिट्रीटिंग मानसून आता है, जो कि नॉर्थ ईस्ट मानसून होता है, और वही नॉर्थ ईस्ट मानसून ठंड में बारिश कराता है। ठंड से थोड़े से पहले नवंबर के टाइम पे, दिसंबर के टाइम पर, कहां पर? तमिलनाडु के अंदर। और यही रिट्रीटिंग मानसून ocean currents को भी रिट्रीट कर देता है। और इस टाइम पे जो करंट्स चलते हैं, जो इस टाइप से चलते हैं, इन करंट्स का नाम होता है नॉर्थ ईस्ट मानसून करंट।
बहुत सिंपल है, समझ में आया? पहले कौन से थे? South west monsoon current. South west monsoon कब चले थे? समर में। वो विंटर में कौन से चले? विंटर में चले नॉर्थ ईस्ट मानसून करंट। तो इंडियन ओशन का एक एनामोलस बिहेवियर क्या, क्या है यहां पर कि इंडियन ओशन के करंट जो होते हैं वो करंट सीजन के साथ साथ चेंज होते हैं, पूरे इंडियन OCEAN CURRENT के नहीं, सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ इंडियन ओशन के करंट्स। तो जो नॉर्थ इंडियन ओशन के करंट्स होते हैं, ये नॉर्थ इंडियन ओशन के करंट्स क्या होते हैं? ये जब समर का सीजन आता है तो ऐसे चलते हैं in the form of south west monsoon current, और जब विंटर का आता है तो in the form of north east monsoon current. तो ये करंट्स कौन से ओशन के हैं? These currents are of Indian Ocean and North Indian Ocean. अब साउथ इंडियन ओशन की बात कर लेते हैं, तो साउथ इंडियन ओशन ने बिल्कुल भी एनामोलस बिहेवियर शो नहीं किया, क्योंकि साउथ इंडियन ओशन नीचे से खुला हुआ है, South Indian Ocean southern pole तक जा सकता है। तो यहां पर क्या हुआ, हर करंट्स की तरह साउथ इक्वेटोरियल करंट हुआ। साउथ इक्वेटोरियल करंट कहां से चला? इंडोनेशिया तरफ से, और कहां गया? अफ्रीका के पास, ठीक है। फिर यहां से करंट नीचे आया और जैसे मेडागास्कर, ये मेडागास्कर आइलैंड दिख रहा है आपको, इस मेडागास्कर आइलैंड से टकराने के बाद दो पार्ट में स्प्लिट हो गया, ठीक है। मेडागास्कर आइलैंड से टकराने के बाद ये दो पार्ट में स्प्लिट हो गया। पहले कहां से आया? हर ओशन की तरफ तरह ईस्टर्न साइड से वेस्टर्न साइड की तरफ करंट चले, उन्होंने हिट किया केनियन कोस्ट को, सोमालियन कोस्ट को, जिसे हॉर्न ऑफ अफ्रीका भी कहा जाता है। तो अफ्रीका की हॉर्न को हिट करने के बाद ये सदर्न साइड मूव किया, पैरेलल चले कोस्ट के और दो पार्ट में टकरा गए, दो पार्ट में टूट गए। कहां से? मेडागास्कर के पास से। और मेडागास्कर के पास से जब ये दो पार्ट में टूटे तो जो मेडागास्कर और अफ्रीका के बीच में गया, इसका नाम हो गया मोजाम्बिक करंट। क्या नाम हो गया? Mozambique current. और जो करंट उसके ईस्टर्न साइड से चला, इसका नाम हो गया अगुलास करंट। क्या हो गया? अगुलास करंट। तो Agulhas in the east of Madagascar और Mozambique in the west of Madagascar, ये दोनों आगे जाकर नीचे आए और नीचे आने के बाद ये कौन सी, कौन सा करंट चलता है यहां पर हर ओशन के अंदर? West wind drift. तो वेस्ट विंड ड्रिफ्ट के कॉन्टेक्ट में आए, यहां पर गए, ऑस्ट्रेलिया की वेस्ट कोस्ट को हिट किया, यहां पर कोल्ड करंट बन गए, ठीक है। इस कोल्ड करंट के कॉन्फ्लुएंस में आके ये बन गया कौन सा करंट? कोल्ड करंट, और नाम हो गया वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट। तो इस ये वेस्ट ऑस्ट्रेलियन क्या है? ये कोल्ड करंट है, वेस्ट विंड ड्रिफ्ट के साथ साथ आया हर ओशन की तरह ये कोल्ड करंट बना और इसने जायर कर दिया कंप्लीट। तो क्या बना? पहले साउथ इक्वेटोरियल करंट से स्टार्ट हुए, आगे बढ़े, हिट किया किसको? अफ्रीका को। अफ्रीका को हिट करने के बाद पैरेलल चले, दो पार्ट में टूटे, अंदर गया मोजाम्बिक करंट। कहां पर अंदर गया? मोजाम्बिक करंट गया between the Africa and Madagascar. और मेडागास्कर के ईस्ट में जो चला वो चला अगुला करंट। तो Agulhas current, Mozambique current again आपस में जुड़े और वो टकरा गए वेस्ट विंड ड्रिफ्ट से। वेस्ट विंड ड्रिफ्ट जो कि कोल्ड करंट है, this one is cold current, तो ये कोल्ड करंट आगे पुश करके लेकर आया और इसने किसको हिट कर दिया? ऑस्ट्रेलिया की वेस्टर्न कोस्ट को। और जैसे ही ऑस्ट्रेलिया की वेस्टर्न कोस्ट को हिट किया तो इसका नाम हो गया वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट। अब वेस्ट ऑस्ट्रेलियन कैसा करंट है? कोल्ड करंट है। तो कोल्ड करंट क्या करेगा? यहां पर कूलिंग इफेक्ट देगा। वो कूलिंग इफेक्ट देगा तो मतलब क्या हो जाएगा? टेम्परेचर कम हो जाएगा, प्रेशर हाई हो जाएगा, रेनफॉल बंद हो जाएगी। तो कौन सा डेजर्ट बनेगा यहां पर? The great sandy desert, Victorian desert, Gibson desert. ये डेजर्ट कहां पर बनेंगे? ये बनेंगे ऑस्ट्रेलिया की वेस्टर्न साइड पर। और क्यों बनेंगे? क्योंकि यहां पर वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट ने ठंडा कर दिया और फिर करंट गए ऊपर और मिल गए इक्वेटोरियल करंट से और बना दिया जायर। ठीक है, तो ये थे हमारे कौन से ओशन के करंट? इंडियन ओशन के करंट। अब इंडियन ओशन में वार्म करंट की बात करते हैं। वार्म करंट में पहला है south west monsoon current. South west monsoon current कब चलेगा बेटा? साउथ वेस्ट मानसून करंट चलेगा समर में। वो क्यों चलेगा समर में? क्योंकि समर में इंडिया की तरफ, इस इंडियन, इंडियन पेनिनसुला की तरफ समर में साउथ वेस्ट मानसून जाता है। तो ये साउथ वेस्ट मानसून यहां पर जनरेट करेगा south west monsoon current in summer and in winter यहां पर चलता है नॉर्थ ईस्ट करंट, जिसे हम रिट्रीटिंग करंट भी बोलते हैं, फिर रिट्रीटिंग मानसून बोलते हैं। तो ये नॉर्थ ईस्ट मानसून करंट कब चलेगा? विंटर में, जब इंडिया से करंट लौटकर इक्वेटर की तरफ जाएंगे। ठीक है, और इक्वेटर से करंट इंडिया की तरफ कब जाएंगे? ड्यूरिंग समर। किसके साथ? साउथ वेस्ट मानसून के साथ। फिर अघुला करंट जो कि मेडागास्कर के ईस्टर्न साइड चलेगा और मोजाम्बिक करंट मेडागास्कर के और अफ्रीका के बीच में चलेगा। तो ये थे वार्म करंट। इसी ओशन के अंदर दो कोल्ड करंट है, एक तो वेस्ट विंड ड्रिफ्ट जो कि हर ओशन के करंट सदर्न साइड में चलता है, और दूसरा है वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट। तो वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट कहां? ऑस्ट्रेलिया की वेस्टर्न कोस्ट पर चलता है। अब ये जो वेस्ट विंड ड्रिफ्ट है, ये वेस्ट विंड ड्रिफ्ट हमने तीनों ओशन के अंदर पढ़ा है। जरा सोचो कि तीनों ओशन के अंदर जो ये धरती है, इस धरती में सदर्न साइड ये चलता है ये, ठीक है, जो साउथ का पोल है उस पोल के सराउंडिंग में चलता है, इसलिए इसको बेटा सरकमपोलार करंट भी कहा जाता है।
सरकम पोलार करंट मतलब देखो, मैं ये अर्थ है हमारी, इस अर्थ का ये साउथ पोल है, ठीक है, इस साउथ पोल को मैं जूम करके यहां बड़ा कर रहा हूं, तो इस साउथ पोल के सराउंडिंग में जो करंट घूमता है, ठीक है, ये करंट साउथ पोल के सराउंडिंग में घूमता है, इसलिए इस करंट को हमने नाम दे दिया वेस्ट विंड ड्रिफ्ट या फिर सरकम पोलार करंट। और सदर्न हेमिस्फीयर में कौन सी विंड चलती है? सदर्न हेमिस्फीयर में जो वेस्टर्लीज चलती है बहुत तेज चलती है। तो कौन कौन सी वेस्टर्लीज होती है एक बार याद करो, रोरिंग फोर्टीज, फिर बताओ furious fifties and shrinking sixties. ये तीनों विंड बहुत जरूरी है और ये तीनों विंड ही इस करंट को धक्का कर लेकर आगे जाती है, जिस करंट का नाम है वेस्ट विंड ड्रिफ्ट। और यही वेस्ट विंड ड्रिफ्ट ऑस्ट्रेलिया की वेस्टर्न कोस्ट पर जाता है, अफ्रीका की वेस्टर्न कोस्ट पर जाता है, साउथ अमेरिका की वेस्टर्न कोस्ट पर जाता है और बन जाता है कोल्ड करंट। ठीक है, तो ये हमने देखे अभी तक के cold current and warm current. ठीक है, तो पहले हमने क्या जाना बेटा, पहले हमने जाना OCEAN CURRENT क्या होते हैं। मास में पानी का एक डेफिनाइट डायरेक्शन में आगे जाना हो गया करंट, दैट्स इट. ठीक है, फिर टेम्परेचर के बेसिस पर करंट को दो पार्ट में बांट दिया, warm current and cold current. ठीक है, फिर वेलोसिटी के बेसिस पर टेम्परेचर को तीन पार्ट में बांट दिया, करंट को तीन पार्ट में बांट दिया, पहला ड्रिफ्ट, करंट एंड स्ट्रीम, ये भी ठीक है। अब इसके बाद क्या किया हमने, इसके आगे हमने एक एक ओशन के करंट देखे। पहले उस ओशन के वार्म करंट देखे जो इक्वेटर से पानी को लेकर पोल पर गए, और फिर उसी ओशन के कोल्ड करंट देखे जो पोल से पानी लेकर इक्वेटर पर आए। और इस तरीके से ये घूमने घूमने से क्या बन गया, जायर, ठीक है, जो हर समंदर के बीच में बना। तो इस तरीके से हमने तीन ओशन के करंट्स देखे, Atlantic, Pacific and Indian Ocean. और इंडियन ओशन का करंट किस तरीके से अलग बिहेवियर शो करता है वो भी बात कर ली हमने। समर में साउथ वेस्ट मानसून करंट और विंटर में चलेगा नॉर्थ ईस्ट मानसून करंट। ठीक है, तो ये करंट हुए तीनों ओशन के। अब यहां पर बात करेंगे इन करंट का सिग्निफिकेंट रोल क्या है, किस तरीके से ये करंट इंफ्लुएंस करते हैं और क्यों हम इन करंट्स को पढ़ते हैं। हम इतने देर से इस चैप्टर के अंदर पढ़ रहे हैं, अभी हमें पढ़ता पढ़ते एक घंटा हो गया, तो क्या जरूरत है इन करंट्स को पढ़ने की? देखो जरूरत तो बहुत है, NDA के exam के अंदर क्वेश्चन आते हैं, तो फिलहाल तो सबसे बड़ी जरूरत यही है कि करंट्स को पढ़ा जाए। बट कुछ और भी तो कारण होगा, धरती पर क्यों करंट्स चलते हैं, क्या इनका काम होगा, तो वो भी जान लिया जाए। तो बात करते हैं पहले सिग्निफिकेंट रोल की, लोकल क्लाइमेट। जो वार्म करंट होते हैं वो क्या करते हैं, किसी भी एरिया को वार्मिंग इफेक्ट देते हैं। मतलब वार्म करंट जहां से भी पास होंगे, जैसे नॉर्वेजियन करंट, नॉर्वेजियन करंट ने क्या किया था, नॉर्वेजियन करंट गर्म पानी को लेकर गया था कहां पर, नॉर्वे और रशिया तरफ, वो वहां ले जाकर उसने पूरे यूरोप को ब्लैंकेट उड़ा दिया। ठीक है, गर्मी दी तो कौन से करंट ने दी, वो दी वार्म करंट ने, वार्म नॉर्वेजियन करंट। तो वार्म करंट क्या करते हैं, एक एरिया पर वार्मिंग इफेक्ट देते हैं। और दूसरा जो कोल्ड करंट होते हैं वो कोल्ड करंट क्या होते हैं, उसके एडजेसेंट में जो लैंडमास है उन लैंडमास को ठंडा कर देते हैं। तो वार्म करंट क्या करेंगे, लैंडमास को गर्म करेंगे, और कोल्ड करंट लैंडमास को ठंडा करेंगे। रेन, बिल्कुल सही बात है, जब वार्म करंट आते हैं किसी एरिया की तरफ तो वार्म करंट क्या करते हैं, वार्म करंट जब आते हैं तो उस लैंडमास को कर देते हैं गर्म। जैसे सपोज करो ये ये है लैंडमास ए और यहां से करंट पास हो रहा बी। अगर बी कौन सा करंट है, बी है वार्म करंट, तो ये बी वार्म करंट इस ए लैंडमास को क्या कर देगा, गर्म। तो जैसे ए लैंडमास गर्म होगा तो क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ जाएगा और प्रेशर कम हो जाएगा। जैसे प्रेशर कम हुआ, टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, तो क्या होगा यहां पर, प्रेशर का कम होना, टेम्परेचर का इंक्रीज होना, मतलब लो प्रेशर बनना। और लो प्रेशर बनने के कारण इधर उधर से हवाएं यहां पर आएगी और ये हवा अपने साथ साथ क्या लेकर आएगी, ये अपने साथ साथ बरसात की बूंदें लेकर आएगी और फिर अलग अलग इमोशंस पैदा होंगे। तो ये हो गया रेन के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं warm currents. Cold current are responsible for desert formation. Desert के बनने के लिए कोल्ड करंट जरूरी होते हैं। ये मैं आपको बहुत अच्छी से बता चुका हूं बेटा कि जो भी इक्वेटोरियल रीजन से ट्रॉपिकल रीजन होता है, मतलब जो भी ट्रॉपिकल रीजन होता है वर्ल्ड का, उस ट्रॉपिकल रीजन में हर कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न साइड पर हॉट डेजर्ट है। याद रखना इस बात को, ट्रॉपिकल रीजन के अंदर मतलब 23 डिग्री नॉर्थ और 23 डिग्री साउथ के बीच में जितने भी कॉन्टिनेंट हैं उन कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न साइड पर हॉट डेजर्ट्स हैं। वो डेजर्ट्स क्यों बने, वहां पर डेजर्ट क्यों बने? वो डेजर्ट्स इसलिए बने क्योंकि वहां से कोल्ड करंट पास होते हैं और कोल्ड करंट उस जगह को जैसे ठंडा करेंगे तो ठंडा करने के बाद क्या होगा, वहां पर बारिश नहीं होगी। और जब बारिश नहीं होगी तो क्या होगा, जब वहां जैसे वहां पर बारिश कम होगी तो बारिश कम होने के कारण यहां पर बन जाएंगे डेजर्ट्स। तो डेजर्ट्स कौन बनाएगा, कोल्ड करंट। दो कोल्ड करंट के नाम बात करते हैं और दो कोल्ड करंट से बने हुए डेजर्ट की बात करते हैं। पहला कोल्ड करंट है कैनेरी करंट। कैनेरी करंट अफ्रीका के वेस्टर्न कोस्ट पर चलता है और बना देता है वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेजर्ट जिसका नाम है सहारा। दूसरा डेजर्ट की बात करते हैं पेरुवियन और हम्बोल्ट करंट। ये पेरुवियन और हम्बोल्ट करंट चलता है साउथ अमेरिका की वेस्टर्न कोस्ट पर, वो बना देता है वर्ल्ड का ड्राइएस्ट डेजर्ट जिसका नाम है आटाकामा। तो ये डेजर्ट कैसे बनेंगे? ये डेजर्ट बनेंगे जब कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न कोस्ट पर चलेंगे कोल्ड करंट, ठीक है। तो कोल्ड करंट बना देंगे डेजर्ट, वो वार्म करंट बना देंगे, वो वार्म करंट ला देंगे बारिश। अगला सिग्निफिकेंट रोल, अगला सिग्निफिकेंट रोल यहां पर होता है फिशिंग। फिशिंग मतलब मछलियों का पालन, मछ, मछली उत्पादन। तो मछली उत्पादन या फिर फिशिंग कैसे की जाती है? जब दो वार्म और कोल्ड करंट आपस में आकर कोलाइड होते हैं, जैसे कि होते ही हैं, जैसे लेब्राडोर क्या है कोल्ड करंट और गल्फ स्ट्रीम क्या है वार्म करंट। तो cold Labrador warm Gulf Stream जब आपस में आकर Newfoundland island the Grand Bank पर टकराते हैं तो वहां पर क्या हो जाता है, ग्रांड बैंक पर बन जाती है फोग, पानी हो जाता है लूकवार्म। वो पानी जैसे लूकवार्म होता है वहां पर क्या होता है, मछलियां पकड़ी जाती है। क्यों? क्योंकि वहां पर कई सारे जू और फाइटोप्लैंक्टन्स पानी के अंदर से सरफेस पर आते हैं और उन्हीं को खाने के लिए क्या आती है, मछलियां, और फिर मछलियों को पकड़ा जाता है। दूसरा क्या होता है यहां पर, जब वार्म और कोल्ड करंट टकराते हैं तो यहां पर बन जाती है फोग। वो फोग बनने के कारण क्या होता है, फोग बनने से दिक्कत होती है बेटा। जब फोग बन जाएगी तो क्या होगा, फोग बनने के कारण समुद्र के अंदर दूर तक दिखना हो जाएगा बंद। वो जैसे दिखना हुआ बंद, मतलब वो एक्सीडेंटल प्रोन एरिया बन जाएगा, वहां पर एक्सीडेंट्स होने लगेंगे। कहां पर, जहां पर वार्म और कोल्ड करंट टकराते हैं। तो प्रकृति ने हमें कुछ अच्छा दिया है, तो प्रकृति ने उस अच्छी चीज को यूज करने के लिए सावधानी भी हमारे दिमाग में बख्शी है कि किस तरीके से सावधानी पूर्वक हम वहां पर काम करें। तो वहां पर इस जहां वार्म और कोल्ड करंट टकराते हैं, समुद्र में फोगी एटमॉस्फेयर बन जाता है और फोगी एटमॉस्फेयर बनने के कारण विजिबिलिटी डिक्रीज हो जाती है। और जैसे विजिबिलिटी डिक्रीज होगी, जहाज टकरा जाएंगे या तो आपस में या फिर किसी चट्टान से, जैसा कि हुआ था एक दशक में टाइटेनिक के साथ। दूसरा, यहां पर फिशिंग ग्राउंड होने के बाद अगला नेविगेशन। नेविगेशन में OCEAN CURRENT बहुत हेल्पफुल होते हैं। जैसे जब ocean current east to west जाता है तो आप अपना जहाज यहां लाकर खड़ा कर दो, जहाज यहां पर लाकर ओशन के अंदर ले आओ, तो जब वो ईस्ट टू वेस्ट करंट जाएंगे तो आपके जहाज को धीरे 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 पुश करके वो आगे ले जाएंगे, मतलब आपका फ्यूल कम कंफ्यूज, कम यूज होगा, कंज्यूम होगा। जब करंट्स की दिशा में आप चलोगे, जब जलधारा के साथ आप चलोगे, जब प्रकृति के साथ आप चलोगे, तो क्या होगा, नेविगेशन में हेल्प मिलेगी। और जब हम ईस्ट वेस्ट टू ईस्ट आएंगे, उल्टी दिशा में आएंगे इस एरिया के अंदर, तो आपको ज्यादा पावर देनी पड़ेगी, ज्यादा फ्यूल देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप करंट के विपरीत दिशा में चलते हो। अब ऐसा तो है नहीं कि करंट के विपरीत दिशा है तो हम चल नहीं सकते। मानव से बड़ा कोई वैज्ञानिक है नहीं, मानव से बड़ा कुछ है नहीं इस धरती के ऊपर, तो उसने इतने बड़े बड़े इंजन बना लिए हैं कि उन इंजन के बल पर वो इस करंट के विपरीत दिशा में भी चल सकता है। बट जब वो करंट के साथ चलता है तो साथ चलने के कारण क्या होता है कि उसको फ्यूल कम यूज होता है और उसकी स्पीड तेज होती है। तो नेविगेशन में भी करंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो ये था OCEAN CURRENT का सिग्निफिकेंट। अब OCEAN CURRENT के बाद हम स्टार्ट करेंगे बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसका नाम है टाइड्स, ठीक है, जिसे हिंदी में कहा जाता है ज्वार भाटा। मेरे ख्याल से आपको एक एक करंट हर ओशन के क्लियर हो गए हैं और जब हम लास्ट में कुछ क्वेश्चन सोल्व करेंगे तब आपके बचे हुए डाउट्स भी कंप्लीटली वहां पर विंड अप हो जाएंगे। तो आप उसका टेंशन मत लीजिए, बस आप वीडियो को दो से तीन बार देख लीजिए। एक बार आपने वीडियो देख लिया, आप बहुत समझदार है, बिल्कुल आपको एक बार में समझ में आ गया, फिर भी मेरी इच्छा है कि इस वीडियो को आप दूसरी बार देखें। क्यों? क्योंकि जो करंट्स है उन करंट्स को याद रखना इतना आसान नहीं है।
हालांकि इंपॉसिबल नहीं है, बट इतना आसान भी नहीं है। आप उनको बार बार देखोगे, जब आप साथ में देखते देखते लिखोगे तो मैं गारंटी देता हूं NDA क्या लाइफ की कोई सी भी exam आ जाए और उसमें अगर करंट से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया तो आप हंड्रेड परसेंट उसे सही टिक करके आओगे। तो अब बात करते हैं टाइड्स के बारे में। टाइड्स जिसे हिंदी में कहा जाता है ज्वार भाटा। क्या होता है tides? Tides is a periodically rise and fall of sea water. समुद्र के पानी में टाइम टू टाइम पानी का बढ़ना और पानी का घटना ही टाइड्स कहा जाता है। And it is just because of gravitational pull of sun and moon. सूरज और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण धरती का पानी उठने लगता है और वापस वही धरती का पानी एक टाइम के बाद वापस बैठने लगता है। पानी की स्वेलिंग होती है और फिर वो कम होने लगता है। It is a tide. ठीक है, टाइड मतलब periodically rise and fall of sea water due to gravitational pull of sun and moon is known as tides. कोई डाउट है किसी को? सिंपल सी डेफिनेशन है। And the scientific study of tide is known as tidology. Next, अब हम बात करते हैं टाइड्स ओरिजिनेट कैसे होती है। तो टाइड्स में हमने क्या देखा? Gravitational pull of moon and sun, ये तो समझ में आ गया। अब यहां पर मेरी बात थोड़ी सी समझना, अर्थ के पास दो फोर्स होते हैं। अर्थ जो धरती है हमारी, उसके पास दो फोर्स होते हैं। एक ग्रेविटेशनल फोर्स, उस ग्रेविटेशनल फोर्स के थ्रू अर्थ हमें बांध कर रखती है, हमें उससे अटैच करके रखती है। दूसरा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, जो कि सेंटर से चीजों को दूर फेंकता है। जब अर्थ रोटेट होती है, है ना, अर्थ अपनी एक्सिस पर रोटेट होती है, तो उस रोटेशन के कारण जो फोर्स एग्जर्ट होता है उस फोर्स को बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, जो कि हमें दूर फेंकता है। वही ग्रेविटेशनल फोर्स हमें पास खींचता है। तो एक फोर्स दूर फेंक रहा, एक फोर्स पास खींच रहा। अब दोनों के बीच में क्या है? बंधन है। एक का दूर फेंकना, दूसरे का पास खींचना। इन दोनों के चलते हुए भी ना तो हम धरती के अंदर जा रहे खिंचाव के कारण और ना ही धरती से दूर जा रहे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण। हम अर्थ के ऊपर है, क्योंकि दोनों में बैलेंस कंडीशन है, दोनों में तकरार है। एक दूर फेंकना चाहता है, एक पास रखना चाहता है, बट फिर भी दोनों में कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पर तीसरा आदमी आता है इस रिलेशनशिप के बीच में, थर्ड फैक्टर जो करवाएगा ब्रेकअप। अब थर्ड फैक्टर कौन सा आया? पहला फैक्टर क्या है? Gravitational force of earth. इधर देखो, पहले ये डायग्राम देखो, ये अर्थ है, अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स चीजों को बांध के रखता है और अर्थ का सेंट्रीफ्यूगल फोर्स चीजों को दूर फेंकता है। समझ में आ गया इतना? बट फिर भी कुछ भी दूर नहीं जाता, सब कुछ एक दूसरे से अटैच है। अब यहां पर तीसरा आदमी आता है, जिसका नाम है मून, जो कि जाना जाता इश्क के लिए, मोहब्बत के लिए। ये मून यहां पर ब्रेकअप करवाने के लिए आया किसके बीच में? इस ग्रेविटेशनल फोर्स और इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बीच में। ग्रेविटेशनल फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आपस में बैलेंस है। वो जैसे यहां पर मून ने अपना ग्रेविटेशनल फोर्स एक्सर्ट किया तो ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्टिव हो गया, अर्थ के ऊपर से पानी उठने लगा। समझ में आया? ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण क्या था? वाटर अटैच था, वो जैसे ही सेंट्रीफ्यूगल फोर्स था पानी दूर फेंक रहा था, बट दोनों में चीजें अटैच थी, कोई दिक्कत नहीं हो रही थी। अब जैसे यहां थर्ड फैक्टर आया मून, तो उस मून ने क्या किया? उस मून ने क्या किया? इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को और ताकत दे दी, मतलब इस दूर फेंकने वाले फोर्स को और ताकत दे दी। और जैसे ही सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को ताकत मिली, पानी धरती का उठने लगा, वाटर स्वेल होने लगा, और इसी स्वेलिंग को नाम दिया जाता है टाइड्स। अब देखते हैं, ये जो है this one is centri, this one is gravitational force of moon. Moon का ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है तो अर्थ का पानी बल्ज बन के ऊपर की तरफ उठ रहा है, ठीक है, बल्ज बन के ऊपर की तरफ उठ रहा है। और उसी टाइम पर यहां पर बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज है और बहुत शानदार पॉइंट है समझने के लिए, बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है। वो पॉइंट ये है कि जिस तरफ मून का फेस है उस तरफ तो पानी उठेगा, समझ में आ रहा, बट उसके ऑपोजिट साइड पानी क्यों उठेगा? उसके अपोजिट साइड पानी उठेगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण। कैसे उठेगा देखो, यह है अर्थ, इस तरफ है मून, तो मून इस पानी को खींच रहा तो यहां से बन गया बल्ज, वाटर उठ गया ऊपर। तो यहां तो समझ में आ रहा है कि उस तरफ मून खींच रहा तो पानी ऊपर आ गया, बट यहां पर पानी क्यों ऊपर आया? यहां पर पानी आने का कारण यह है कि अर्थ के अंदर एक सेंटर होता है, जिस सेंटर को बोला जाता है common centre of gravity. Common centre of gravity वो पॉइंट जहां से सब दूर ग्रेविटी लगती है। अब ये पॉइंट सारी चीजों को बांध कर रखता है, तो इस चीज ने, इस पॉइंट ने इधर भी बांध कर रखा था और इधर भी बांध कर रखा था। अब जैसे यहां पर मून ने खींचना शुरू किया तो ये पॉइंट शिफ्ट होकर यहां आ गया। कॉमन सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो ए पर था वो कहां पर आ गया? बी पर। तो जैसे वो ए से बी पर आया इस पानी को रोकने के लिए, तो ये तो रुक गया, बट इस टाइम पे इधर डिस्टेंस बढ़ गई, और जैसे यहां पर डिस्टेंस बढ़ी तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्टिव हो गया। नहीं समझ में आया सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्यों एक्टिव हुआ ऑपोजिट साइड? क्योंकि ये जो कॉमन सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो इसे रोक रहा था, जो दोनों के बीच में बॉन्ड बनी थी, अब ये हो गई वीक, इसको बी पे आना पड़ा, और कॉमन सेंटर ऑफ ग्रेविटी जैसे बी पर आया ये वाला फोर्स एक्टिव हो गया। और जैसे ही सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्टिव हुआ तो अर्थ के दोनों तरफ क्या बन गए? बल। तो इसीलिए बेटा ये बात हमेशा याद रखना, जब भी टाइड्स आएगी तो टाइड्स आने के कारण एक एरिया पर तो बल्ज बनेगा क्योंकि उसको मून खींच रहा, पर दूसरे एरिया पर भी बल्ज बनेगा क्योंकि वहां पर लग रहा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो ये था ए, जो ए वाली इक्वेशन है उसमें क्या हो रहा है? Gravitational pull of moon. B वाली इक्वेशन में centrifugal force of earth. A plus B ए प्लस बी मतलब gravitational force of moon and centrifugal force of earth से डायग्राम बनेगा ये वाला, और इसी को कहा जाता है टाइड्स। समझ में आया? टाइड्स में क्या दो बल्ज बनते हैं, एक जो एरिया मून को फेस कर रहा है और दूसरा एरिया जो कि ऑपोजिट डायरेक्शन में है। तो जो ऑपोजिट डायरेक्शन में यहां पर क्यों आया? ड्यू टू सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और जो मून की तरफ है वहां पर क्यों आया? Due to gravitational pull of moon. तो इसी को टाइड्स कहा जाता है। इस कॉन्सेप्ट को आप लाइफ लॉन्ग याद रखना। नेक्स्ट, बेस्ड ऑन लोकेशन या फिर बेस्ड ऑन पोजीशन। लोकेशन यहां पर गलत होगा, यहां पर पोजीशन आएगा। Based on position of moon sun, sun और मून की पोजीशन के अकॉर्डिंग टाइड्स कितने टाइप की होती है? पहली होती है स्प्रिंग टाइड। स्प्रिंग टाइड के अंदर आता है कंजक्शन एंड ऑपोजिशन, और दूसरी होती है नीप टाइड, और नीप टाइड के अंदर आता है क्वाड्रेचर। क्या होता है एक एक करके सभी को जानते हैं, बहुत सिंपल है, बहुत इंटरेस्टिंग है। यह है स्प्रिंग टाइड की कंडीशन। स्प्रिंग टाइड की कंडीशन में क्या होता है? अर्थ, मून एंड सन, ये तीनों 180 डिग्री के एंगल पर होते हैं, मतलब एक स्ट्रेट लाइन में होते हैं। कई बार कंडीशन बनती है, हर महीने में एक बार जो चांद होता है और मून, चांद होता है और जो सूरज होता है, उन दोनों के बीच में धरती आती है, ठीक है, हर महीने में एक बार, क्योंकि सन जो होता है अपना रिवॉल्यूशन कंप्लीट करता है अट्ठाईस दिन में, तो अट्ठाईस दिन के अंदर बीच में एक बार धरती आएगी, तो इस टाइम पर क्या होगा, एक तरफ से लगा रहा फोर्स मून, ठीक है, दूसरी तरफ से फोर्स लगा रहा सन, तो यहां पर आएगी हाईएस्ट टाइड, अर्थ का पानी जो होगा वो तेजी से बढ़ने लगेगा, और जब अर्थ का पानी तेजी से वर्टिकली ऊपर उठने लगेगा, इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम स्प्रिंग टाइड। और स्प्रिंग टाइड के अंदर जब तीनों एक लाइन के अंदर हो, जब sun, moon and earth are in single line, तो इस कंडीशन को बेटा कहा जाता है सी जी गी। सीजीगी की कंडीशन कहा जाता है। NDA में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, what is syzygy? Syzygy is the condition when sun, earth and moon all are in 180 degree angle, जो कि 180 डिग्री एंगल पर होते हैं। जब सूरज अपनी ताकत लगाता है, चांद अपनी ताकत लगाता है और धरती का पानी उठने लगता है, उसे हम टाइड बोलते हैं। और ये हाईएस्ट टाइड होती है, इसे हम स्प्रिंग टाइड भी कहते हैं। क्या कंडीशन हुई? तीनों बने 180 डिग्री पर, और इसे नाम क्या दिया गया? नाम दिया गया सीजीगी। नेक्स्ट कंडीशन, इस कंडीशन, ये भी स्प्रिंग टाइड की कंडीशन है, बट इस कंडीशन को कंजक्शन कहते हैं। कंजक्शन में क्या होता है? मून, सन एंड अर्थ मून, सन एंड अर्थ तीनों 180 डिग्री पर होंगे, बट मून बीच में होगा। जब मून बीच में होगा तो कौन सी कंडीशन बनेगी? कंजक्शन। याद रहेगा, जब मून बीच में रहेगा तब कंडीशन जो बनेगी उस कंडीशन को हम नाम देंगे कंजक्शन, ठीक है। और जब मून ऑपोजिट डायरेक्शन में रहेगा, मतलब बीच में, जब मून बीच में था तब क्या रहा? कंजक्शन। और जब मून सबसे बाहर है, बीच में क्या है? अर्थ है, और इधर क्या है? सन है, तो इस कंडीशन को नाम देंगे हम ऑपोजिशन, ठीक है। जब अर्थ बीच में होगी तब ऑपोजिशन होगा, और जब मून बीच में होगा तब होगा कंजक्शन। समझ में आया? कंजक्शन कब होगा? कंजक्शन तब होगा बेटा जब मून होगा बीच में, ठीक है। और ऑपोजिशन कब होगा? जब अर्थ होगी बीच में, ठीक है। अच्छा, एक और बात मुझे बताओ धुरंधरो, तब क्या होगा जब सन बीच में आ जाएगा? क्या हो सकता है क्या ऐसा? किसी किसी के दिमाग में ये क्वेश्चन पनप रहा होगा, ठीक है। बहुत सारे लोगों को ये चीजें ऐसा लग रहा हो कि सर तब क्या होता होगा जब सन बीच में आ जाएगा। सन बेटा अर्थ और मून के बीच में कभी नहीं आ सकता, समझ रहे हो? सन बहुत ज्यादा दूर है, अर्थ मून ही है जो पास पास घूमते हैं। अगर इन दोनों के बीच में आ गया ना तो दोनों को फोड़ देगा, खत्म कर देगा। इसलिए सन कभी भी अर्थ और मून के बीच में नहीं आएगा। तो ऐसे अगर दिमाग में पुलाव बन रहे हैं ख्याली, तो इनको बंद करो, उस पुलाव को मत खाना, क्योंकि वो गलत होगा। कभी भी अर्थ और मून के बीच में सन नहीं आएगा। तो ये थी स्प्रिंग टाइड। स्प्रिंग टाइड के अंदर हमने क्या क्या देखा? स्प्रिंग टाइड के अंदर पहले सीजीकी की कंडीशन देखी। सीजीकी की जो कंडीशन होती है उसे हम ओपोजिशन भी बोलते हैं। कंजक्शन में क्या देखा? मून बीच में था। ओपोजिशन में क्या देखा? अर्थ बीच में थी। नेक्स्ट आता है नीप टाइड। नीप टाइड एक लो टाइड होती है, जब टाइड बिल्कुल कम होती है। टाइड कम क्यों होगी यहां पर? जब sun, earth and moon are at 90 degree angle, ठीक है। जब सन, मून एंड अर्थ ये तीनों 90 डिग्री के एंगल पर होंगे तब जो टाइड आएगी वो बिल्कुल लो टाइड आएगी। और क्यों लो टाइड आएगी? क्योंकि सन अपना ग्रेविटेशनल पुल लगाएगा, मून अपना ग्रेविटेशनल पुल लगाएगा, तो इन दोनों का जो ग्रेविटेशनल पुल है एक दूसरे को काउंटर करेगा। वो जब एक दूसरे को काउंटर करेगा, मतलब जब क्या हुआ था, हमने देखा था कि चांद ने ब्रेकअप करवाया, अब चांद के साथ साथ सूरज भी आ गया। अब चांद और सूरज मिलकर धरती के ग्रेविटेशनल और जो सेंट्रीफ्यूगल है उसके बीच में दरारें क्रिएट कर रहे, वहां पर दिक्कतें क्रिएट कर रहे। तो अब क्या हो गया, मून और सन दोनों की लड़ाई हो गई। मून और सन दोनों में ही आपस में क्या काउंटर बैलेंस करने लगे अपने फोर्स को। और जैसे मून ने फोर्स को रोका, सन, सन ने फोर्स को रोका, मून ने फोर्स को रोका, तो जो टाइड्स है टाइड्स बिल्कुल लो हो गई, क्योंकि दोनों ने अपने फोर्स को लड़ लड़ के तोड़ दिया और अर्थ का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो एक्टिव हो गया, चीजें आपस में अंदर की तरफ खींचने लगी और दूर जाना बंद हो गई। तो ये नीप टाइड होती है। नीप टाइड कब होती है? जब सन, Moon and earth are at 90 degree angle. Sun और मून के 90 डिग्री एंगल के कारण इन दोनों का जो फोर्स है वो फोर्स एक दूसरे को काउंटर करेगा और काउंटर करने के कारण यहां पर टाइड जो आएगी वो बिल्कुल लो टाइड होगी और इस कंडीशन को क्वाड्रेचर कहा जाता है। समझ में आया क्या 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 देखा हमने क्वाड्रेचर से पहले? अभी इससे पहले हमने देखा कि स्प्रिंग टाइड क्या होती जब तीनों एक लाइन में होंगे, ठीक है, जिसे सीजी की भी बोलेंगे। जब मून बीच में होगा तो उसे कॉन्जक्शन बोलेंगे और जब अर्थ बीच में होगी तो उसे ऑपोजिशन बोलेंगे। नीप टाइड क्या होगी? इस टाइप का एंगल बनेगा, सन यहां पर, अर्थ बीच में और चांद इधर, ये क्या 90 डिग्री एंगल बना इस टाइप का। यहां पर जो टाइड आएगी उसे बोला जाएगा क्वाड्रेचर और neap tide. Next, based on the position of moon, जब मून अर्थ के बिल्कुल पास होता है उस कंडीशन को कहा जाता है पेरीजी, ठीक है। और जब मून अर्थ से बहुत ज्यादा दूर होता है उस कंडीशन को कहा जाता है एपोजी। तो एपोजी के जो टाइम पे जो टाइड्स आती है उनको बोला जाता है एपीजियन टाइड और इनको पेरिजियन टाइड। तो पेरिजियन जो टाइड होती है ये हाई टाइड होती है, क्यों? और ये होती है लो। आराम से आप बता सकते हो ये लो टाइड इसलिए होगी क्योंकि यहां पर दूरी बढ़ गई तो ग्रेविटेशनल फोर्स कम हो जाएगा चांद का। और ये हाई टाइड क्यों है? क्योंकि दूरी कम है तो ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा हो जाएगा मून का। इसलिए जो पेरीजी टाइड होती है वो हाई टाइड होती है और जो एपोजी टाइड होती है वो लो टाइड होती है। नेक्स्ट, ये था टाइड्स के बारे में। On the basis of location tides कैसे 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 आता है, on the basis of position of sun and moon. अब बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की जिसका नाम है टाइडल बोर। टाइडल बोर में क्या होता है, जब टाइड का पानी बढ़ने लगता है, जब टाइड्स का पानी तेजी से बढ़ेगा तो समुद्र का सारा पानी उस एरिया की तरफ जाएगा और जब उस एरिया की तरफ पानी जाएगा तो पानी क्या होगा, जहां से भी छोटी छोटी नदियां आके समुद्र में मिलेगी उन नदियों के अंदर पानी घुसने लगेगा। समझने की कोशिश करो एक मिनट। यह है इंडिया, है ना। इंडिया में सपोज करो ये यहां पर है गंगा नदी और ब्रह्मपुत्रा का डेल्टा, सुंदरबन। जब टाइड आई तो टाइड आने के कारण पानी बढ़ा और ये पानी कहां जाने लगा, अंदर की तरफ, नदियों के अंदर जाने लगा। तो नदियां का काम क्या है नदियों का, कि ऊपर से नदियां पहाड़ों से पानी लेकर नीचे आ रही थी, धीरे धीरे नदी इधर आ रही थी, बट जैसे टाइड आई तो टाइड का पानी नदी के अंदर घुसा। समझ में आ रहा? दिन में तो क्या पानी इस तरफ जा रहा था, दिन में नहीं, जब रिवर बह रही थी, और उसी टाइम पे जब टाइड आई तो पानी क्या हुआ, तेजी से अंदर की तरफ जाने लगा। जब पानी अंदर की तरफ जाने लगा, ऊपर से पानी ऑलरेडी आ रहा था, वो टाइड का पानी और नदी के अंदर जाने लगा, तो क्या हुआ, यहां पर बल्ज बन गया। वो बल्ज बन गया, ताकत किसमें ज्यादा थी, समुद्र में ज्यादा थी, तो समुद्र उस पानी को पीछे की तरफ धक्का कर लेके गया। उसने पानी की एक दीवार बना दी, जो पानी उल्टा नदी में जाने लगा, उस पानी को बोला जाता है टाइडल बोर।
ये देखो जो समुद्र का पानी है, ये समुद्र का पानी इस नदी के अंदर वापस जा रहा है, ठीक है, रिटर्न हो रहा है। ये रिवर का काम क्या था? ओशन की तरफ जाना। ये रिवर ओशन की तरफ जा रही थी, पर जैसे टाइडल टाइड का पानी रिलीज हुआ, वो टाइड का पानी इसे पुश करके कहां लेकर जा रहा? अगेन कॉन्टिनेंट में भीतर। तो ये जो कंडीशन बनती है, जब वो बल्ज बनता है और वो पीछे की तरफ जाता है रिवर के अंदर, जो पानी, पानी की जो दीवार बनती है, इसको बोला जाता है द वॉल ऑफ वाटर। किसको? टाइडल बोर को। इसमें पानी की दीवार बनती है और पीछे की तरफ आती है नदी के अंदर। क्यों आती है नदी के अंदर? क्योंकि समुद्र के पानी का मैग्नीट्यूड बहुत ज्यादा है टाइड का, तो वो इसे पुश करके नीचे की तरफ लाता है और इसे टाइडल बोर कहा जाता है। टाइडल बोर बहुत बढ़िया देखा जाता है गल्फ ऑफ फंडी कनाडा के अंदर है। यहां पर लोग इकट्ठे होते हैं जब टाइड आती है तेजी से। आप कई सारी यूट्यूब पर इसके वीडियो डाले, टाइड का पानी तेजी से नदी के अंदर जाता है, वो नदी के अंदर जाता है, वहां पर टाइडल बोर बना लेता है, ठीक है। तो ये होता है टाइडल बोर। नेक्स्ट हम बात करते हैं सिग्निफिकेंट ऑफ टाइड। हमने इतनी चीजें देखी तो हर चीजों में हमने क्या बात की थी कि उनका क्या सिग्निफिकेंट रोल होता है। तो टाइड का भी बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट रोल होता है भैया। क्या होता है रोल टाइड का? कि जब टाइड का पानी बढ़ता है तो बढ़ा हुआ पानी क्या तक आता है? समुद्र के अंदर से नदियों में। और जब वो नदियों के अंदर आता है तो क्या होता है? नदी में पानी बढ़ जाता है। तो जहाज चल के नदी से अंदर अंदर कहां तक आ जाते हैं? पोर्ट तक। कई सारे ऐसे पोर्ट होते हैं जिनको रिवराइन पोर्ट बोलते हैं। पोर्ट मतलब बंदरगाह। कुछ कुछ बंदरगाह कहां बने होते हैं? जैसे ये कोस्ट है तो यहां पर बना बंदरगाह, यहां पर बना बंदरगाह, मतलब कोस्ट पर बना बंदरगाह, यहां पर बना। कुछ कुछ जो बंदरगाह होते हैं, जो पोर्ट होते हैं, वो नदियों के अंदर बने होते हैं। तो नदियों के अंदर जहाज को ले जाना इतना आसान तो होता नहीं, बट जब पानी बढ़ता है, टाइड का पानी बढ़ता है, टाइडल बोर बनता है कि जो समुद्र का पानी नदी के अंदर जाने लगता है, वो वाटर लेवल बढ़ जाता है, तो क्या होता है, जहाज को लेकर आ जाते हैं इन रिवराइन पोर्ट पर। यहां पर जहाज लेकर आ जाएंगे और जहाज को वहां पर क्या लोड करने लग जाएंगे, सामान उसके अंदर डालने लग जाएंगे, ठीक है। जब लो टाइड आएगी तो क्या होगा, यहां पर ये सारा का सारा पानी नीचे उतर जाएगा। अब जब सारा पानी नीचे उतर जाएगा तो क्या होगा, यहां पर देखो आप, ये जो जहाज रखे हुए हैं, ये छोटी छोटी नाव रखी हुई है, ये कहां जमीन पे रखी है, इनमें कोई पहिए नहीं है कि इनको धकाकर लाकर हमने जमीन पर रख दी। ये लाए थे हम तब जब टाइड्स का पानी बहुत ज्यादा था। अब जैसे ही अर्थ की पोजीशन चेंज हुई, लो टाइड आई, सारा पानी उतर गया और ये जहाज कहां रखा गया, जमीन के ऊपर। वहीं जब जैसे ही कुछ टाइम बाद आएगा, जब हाई टाइड आएगी, यहां पर पानी का लेवल बढ़ेगा, ये जहाज उठ के ऊपर आ जाएंगे। और फिर जैसे ही ऊपर आएंगे, हाई टाइड आएगा, ये फटाफट जहाज लेकर बड़े समुद्र में आ जाएंगे, ठीक है। और जैसे लो टाइड आएगा, यहां पर खड़े हो जाएंगे, जमीन पर रखा जाएंगे, ठीक है। तो लो टाइड में क्या होता है, पानी बिल्कुल कम हो जाता है और हाई टाइड में पानी बिल्कुल तेज होता है। समझ में आया? ये होता सिग्निफिकेंट रोल। तो इसको बहुत ज्यादा यूज किया जाता है रिवराइन पोर्ट के अंदर। जब आपको रिवर के अंदर आना है, पोर्ट जो है वो नदी के अंदर है, तो वहां पर आने के लिए आपको ये वाला रास्ता लेना पड़ता है। अब यहां पर बात करते हैं टाइडल एनर्जी। तो टाइडल एनर्जी में आप यहां देख रहे हो, ये ओशन के अंदर कई सारी पिस्टन लगी है, ये फेन लगे तो क्या होता है, जब हाई टाइड आती है पानी तेजी से बढ़ के पीछे आता है, और जब लो टाइड आती है तो पानी तेजी से वापस लौट कर जाता है। जो पानी आता है उसे हाई टाइड बोलते हैं और जो पानी जाता है उसे एब टाइड बोलते हैं, ebb E double B. Ebb tide जब पानी लौट कर जाता है और हाई टाइड जब पानी तेजी से आता है। तो जब हाई टाइड का टाइम होगा, पानी समुद्र से अंदर की तरफ आएगा, जमीन की तरफ, तो ये क्या होगा, ये फेन रोटेट करेंगे। जब पानी जाएगा ना तो उस वेव एनर्जी के कारण फेन रोटेट करेंगे, और जब फेन रोटेट करेंगे तो इन फेन से क्या अटैच है, इनसे अटैच है डायनेमो। अब जो डायनेमो घूमेगा तो क्या होगा, वो इस मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर देगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और उस इलेक्ट्रिकल एनर्जी को फर्दर हम यूज कर सकते हैं। तो ये हो जाएगी टाइडल एनर्जी। समझ में आया टाइडल एनर्जी कैसे, कि टाइड्स का पानी अंदर आया तो डायनेमो रोटेट हुए, और जब बाहर गया तो भी डायनेमो रोटेट हुए। तो जब ये डायनेमो रोटेट हो रहे तो उस रोटेशन से जो मैकेनिकल एनर्जी है वो क-, किस चीज में कन्वर्ट हो जाएगी, वो कन्वर्ट हो जाएगी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को अलग-अलग स्टेशन पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। फिर जो डिस्कॉम होता है, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी, वो आपके घर तक लाकर उस इलेक्ट्रिसिटी को बांट देगी। तो ये टाइडल एनर्जी में भी इसका यूज होता है। एक टाइड होती है जो बायोलॉजिकल टाइड होती है। बायोलॉजिकल टाइड मतलब कि उसे रेड टाइड कहा जाता है। जापान के पास, जापान का जो समुद्र है जिसको सी ऑफ जापान भी कहा जाता है, वहां पर क्या होता है, रेड ब्लूम एल्गाई होती है। वो एल्गाई पूरे समुद्र में फैली हुई है। अब जैसे टाइड का पानी बढ़ता है तो अपने साथ लाल कलर का पानी लेकर आती है, और जब पानी कम होता है तो अपने साथ के उस लाल कलर के पानी को लौट कर ले जाती है। तो ये कौन सी टाइड है, ये बायोलॉजिकल टाइड है। ठीक है, बायोलॉजिकल टाइड्स का फिनोमिना तो कहां सन और मून से हो रहा है, एस्ट्रोनॉमी का काम है वो, बट अर्थ सरफेस पर जो चेंज हो रहा है it is due to the biological factor. और कौन सा बायोलॉजिकल फैक्टर है वो? वो बायोलॉजिकल फैक्टर है एल्गाई ब्लूम, जो कि चाइना सी के अंदर है। तो चाइना सी के अंदर जो एल्गाई ब्लूम है वो क्या करती है, जब टाइड का पानी बढ़ता है तो लाल पानी धरती की तरफ आता है, और जब टाइड का पानी घटता है तो वही लाल पानी वापस लौटकर समुद्र की तरफ जाता है। तो that is the biological tide. ठीक है, तो यहां तक आज हमने ये सब डिस्कस किया, हमने करंट्स की बात कर ली, करंट्स के साथ साथ हमने टाइड्स की भी बात कर ली। अब इनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस है उन क्वेश्चन को हम सोल्व करते हैं। Very first question, which one of the following ocean currents is different from other? इनमें से कौन सा ऐसा करंट है जो कि के बाकी के सारे करंट से अलग है? गल्फ स्ट्रीम ठीक है, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट ठीक है, लेब्राडोर ठीक है। ये तीनों जो करंट है ये करंट अटलांटिक ओशियन के हैं, अटलांटिक ओशियन। बट कुरोशिवो याद करो, कुरोशिवो फिलीपींस से बनता है and Kuroshio is a current of Pacific Ocean. तो हमारा आंसर यहां पर क्या होगा? बी। कुरोशियो करंट यहां पर डिफरेंट है। क्यों डिफरेंट है? Because Kuroshio current Pacific Ocean के अंदर चलता है, बाकी Gulf Stream, North Atlantic Drift and Labrador current, ये सारे करंट्स चलते हैं अटलांटिक ओशन के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट, ये क्वेश्चन में हमारी एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला point, which one of the following sea without having coast line, NDA 2016। ऐसा कौन सा समुद्र है जिसकी कोई कोस्ट लाइन नहीं है? मैंने क्या बताया था, समुद्र जहां भी बनते वो किसी ना किसी लैंडमास को तो टच करेंगे। जैसे अरेबियन सी किसको टच करता है? पाकिस्तान को टच करता है, भारत को टच करता है। अंडमान सी अंडमान निकोबार आइलैंड को टच करता है, ठीक है। उसी तरीके से सी ऑफ जापान टच किसको करता है? जापान की कोस्ट को। येलो सी टच करता है चाइना वाले रीजन को। साउथ चाइना सी टच करता है चाइना के सदर्न पार्ट को। तो इस टाइप से जितने भी सी होते हैं किसी ना किसी कोस्टल एरिया को तो टच करते, बट एक सी है जो किसी भी कोस्टल एरिया को टच नहीं करता है और उस सी का नाम है सार्गेसो सी। और ये जो सार्गेसो सी है, ये सार्गेसो सी अटलांटिक ओशन में बीच में बनता है, जायर के अंदर। इसके अंदर एक सी वीड मिलता है जिसका नाम है सार्गेजम, और उसी सार्गेसम से मिलकर बना है सार्गेसो सी। और हमारा यहां पर आंसर होगा सार्गेसो सी। लेक्चर के अंदर हम इसने इसके बारे में बात भी की थी। Next question, which one of the following ocean current is different from other? इनमें से कौन सा OCEAN CURRENT है जो बाकी के OCEAN CURRENT से अलग है? एक बार फिर समझ लेते हैं क्या यहां पर अलग बात की गई है। कौन सा OCEAN CURRENT है? कैनेरी करंट अटलांटिक ओशन का है, मोजाम्बिक करंट इंडियन ओशन का है, ओयासियो करंट पैसिफिक ओशन का है और फॉकलैंड करंट अटलांटिक ओशन का है। तो करंट्स तो क्या हो गए, अलग अलग ओशन के हैं, तो ये तो यहां पर डिफरेंस की बात होगी नहीं। अब और कौन सा डिफरेंट होता करंट में? On the basis of temperature currents are of two type. तो यहां पर हमें यह देखना है इनमें से कौन सा वार्म करंट है और कौन सा कोल्ड करंट है। Canary current is a cold current और ये कोल्ड करंट सहारा डेजर्ट बनाता है, सहारा डेजर्ट के कारण यहां बनता है। Mozambique current is a warm current जो कि इंडियन ओशन में है। ओयाशिवो करंट कोल्ड करंट जापान के पास में है जो। फॉकलैंड करंट कोल्ड करंट कहां पर है ये? East coast of South America, South America की ईस्ट कोस्ट पर। तो one two three, this three are the cold current, but Mozambique current जो इंडियन ओशन में चलता है, अंडमान निकोबार जो मेडागास्कर और अफ्रीका के बीच में चलता है, वो मोजाम्बिक करंट वार्म करंट है। तो वार्म करंट ये अलग हुआ और यही हमारा आंसर हुआ। Next question, which one of the following ocean tide is caused by biological factor? इनमें से कौन सी ओशन टाइड है जो कि बायोलॉजिकल फैक्टर से होती है? Neap tide, sun, earth and moon, जब तीनों 90 डिग्री पर रहेंगे तब कौन सी टाइड आएगी? नीप टाइड। तो ये तो होती नहीं ओशन बायोलॉजिकल फैक्टर से। रेड टाइड मैंने बोला था एल्गाई ब्लूम, एल्गाई ब्लूम जो कि चाइना, जो जापान के सी के अंदर है, उसी एल्गाई के कारण जो टाइड होती है वो लाल कलर की हो जाती है, इसलिए रेड टाइड जो है वो हमारा आंसर है। और red tide is a biological tide. और जहां एपोजियन टाइड जो होती है, ये एपोजियन टाइड तब बनती है जब अर्थ और मून के बीच की दूरी बहुत ज्यादा हो, वो ठीक है। और पेरेजियन टाइड तब बनती है जब दोनों के बीच की डिस्टेंस कम हो, अर्थ और मून की, ठीक है। तो यहां पर रेड टाइड हमारा आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, गल्फ स्ट्रीम क्या है? ये गल्फ स्ट्रीम, गल्फ स्ट्रीम क्या किसी गल्फ, गल्फ कंट्री के अंदर रिवर का नाम है? क्या ये कोई OCEAN CURRENT है? क्या ये किसी जेट स्ट्रीम का दूसरा नाम है या फिर कोई लोकल विंड है? It is a ocean current. Gulf Stream ocean current है जो कि एंटलीस और फ्लोरिडा करंट के मिलने से बनता है। और ये चलता कहां पर है? ये नॉर्थ अमेरिका की ईस्टर्न कोस्ट पर चलता है और लेब्राडोर करंट से जाकर मिलता है न्यू फाउंडलैंड आइलैंड के पास। तो Gulf Stream is an ocean current. Next question, the concept of sea floor spreading theory was propounded by, किसने सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी का कॉन्सेप्ट दिया था? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और ये क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में करना है। जिस जिसने भी सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी पढ़ी थी, सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी यानी इस ज्योग्राफी के सफर का तीसरा लेक्चर जहां पर हमने सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी की बात की थी, उस लेक्चर को चेक करना, आपको इसका आंसर वहां मिलेगा कि सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी किसने दी है, और वो आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्बोल्ट करंट कहां पर चलता है? Southward in western Pacific, northward in eastern Pacific, southward in eastern Pacific, northward in western Pacific. तो हम्बोल्ट करंट कहां चलता है? साउथवर्ड इन ईस्टर्न पैसिफिक, मतलब पैसिफिक ओशन के अंदर साउथवर्ड में ये चलता है, ईस्टवर्ड। कैसे? जो पैसिफिक ओशन है, पैसिफिक ओशन ये है ऑस्ट्रेलिया, ये है साउथ अमेरिका, ठीक है। नॉर्मली अभी समझ लो ये ऑस्ट्रेलिया और ये है साउथ अमेरिका और यहां पर है पैसिफिक ओशन। तो इस पैसिफिक ओशन के इस वाले पार्ट में, ठीक है, मतलब पैसिफिक ओशन के ईस्ट में और इक्वेटर लाइन के साउथ में, तो it is the southward in eastern Pacific Ocean, ठीक है। ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में साउथवर्ड जो करंट चलता है उस करंट का नाम है हम्बोल्ट करंट या फिर पेरुवियन करंट। तो सी हमारा आंसर होगा। नॉर्थवर्ड तो जो भी है सब गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि इक्वेटर के नॉर्थ में हम्बोल्ट करंट चलता ही नहीं, हम्बोल्ट करंट सदर्न हेमिस्फीयर का है। और साउथवर्ड में भी वेस्टर्न पैसिफिक की बात करें तो वेस्टर्न पैसिफिक में अमेरिका वाला रीजन नहीं आएगा, ऑस्ट्रेलिया वाला रीजन आएगा, ठीक है। और हमें हम्बोल्ट की बात करना और हमें हम्बोल्ट साउथ अमेरिका की वेस्टर्न कोस्ट पे चलता है, मतलब पैसिफिक सी की ईस्टर्न कोस्ट पर।
Next question, Canaries current flow along, Canaries current कहां से पास होता है? तो इस passes through West African coast. Canaries current जो कि जन्म देता है सहारा डेजर्ट को, जो कि सहारा डेजर्ट को ठंडक पहुंचाता है और वहां पर बारिश नहीं होने देता, वो अफ्रीका की वेस्ट कोस्ट से पास होता है। Next question, the Agulhas current कहां फ्लो करता है? तो अगुला करंट मेडागास्कर के ईस्ट में फ्लो करता है इंडियन ओशियन के अंदर। ठीक है, next, the colour of yellow sea is a result of, yellow sea है चाइना के पास, जो चाइना है पैसिफिक ओशन के अंदर जो चाइना की कोस्ट है वहां पर एक सी है जिसका नाम है येलो सी। वो सी येलो सी क्यों है? उस सी का नाम येलो सी इसलिए है क्योंकि उसके अंदर एक नदी है जिसका नाम है वांग हो। वांग हो चाइना की एक नदी है जिसे येलो रिवर के नाम से भी जाना जाता है। ये येलो रिवर अपने जितने भी किनारे हैं उन किनारों से सेडिमेंट लेकर आती है और उस सेडिमेंट को डिपॉजिट कर देती है इसके अंदर, उस सिल्ट को डिपॉजिट, उस येलो कलर की सोइल को डिपॉजिट कर देती है येलो सी के अंदर। इसलिए इस सी का रंग हो गया येलो और उस नदी का नाम हो गया येलो रिवर। तो आंसर होगा हमारा silt brought by Hwang Ho your yellow river. Next question, which water body separate Australia from New Zealand? Australia को न्यूजीलैंड से कौन सी वाटर बॉडी सेपरेट करती है? ठीक है, देख लेते हैं। यह है ऑस्ट्रेलिया और यह है न्यूजीलैंड और इन दोनों को सेपरेट करता है तस्मान सी। तो तस्मान सी यहां पर हमारा आंसर होगा। तो Tasman sea separate Australia from New Zealand. ये चीजें आपको याद रखना, इनको आप नोट करना और नोट करने के साथ साथ बार बार रिवाइज भी करना क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। Next question, tsunami are not caused by, tsunami किसके कारण नहीं होता है? अर्थक्वेक बिल्कुल होता है सुनामी, अंडर सी लैंडस्लाइड बिल्कुल, volcanic eruption inside the ocean बिल्कुल। तो फिर किससे सुनामी नहीं होता? हरिकेन्स। हरिकेन्स जो हमने पढ़े थे साइक्लोन हरिकेन्स, उन साइक्लोन से सुनामी नहीं आता। सुनामी किनसे आता है? इन फैक्टर के कारण आता है जो कि समुद्र के अंदर होते हैं। Next question, upward and downward movement of ocean water is known as, the periodically rise and fall of sea water is known as tides. तो हमारा आंसर यहां पर होगा tides. Next question, which among the following is a cold oceanic current? इनमें से कौन सा कोल्ड ओशनिक करंट है? Brazil warm current, Gulf Stream warm current, Kuroshio warm current. Brazil current कहां चलता है? ब्राजील की ईस्ट कोस्ट पर। गल्फ स्ट्रीम कहां चलता है? नॉर्थ अमेरिका की ईस्ट कोस्ट पर। कुरोशियो करंट कहां चलता है? एशिया की ईस्ट कोस्ट पर। तो ये तो सब हो गए कौन से warm current, but Canary current is a cold current and it flows in west coast of Africa. ठीक है, तो इनमें से कौन सा कोल्ड करंट है? तो Canary is a cold current. इसी के साथ साथ आज का हमारा लेक्चर कंप्लीट होता है। जय हिंद।